Thanks नानी माँ।
आज नानी ने अपने आंचल में अपने नाती को छुपाकर खेल में जिता दिया। ये दृश्य आपको देखने में शायद मामूली लगे, लेकिन इस बच्चे के मन और दिल में ये हमेशा बसा रहेगा। क्या पता अपनी नानी का ये एहसान इस लड़के को 20 साल बाद ब्याज समेत लौटाना पड़े। अपने घर के सिवाय बस एक ही घर होता है जिसे हम बेझिझक अपना कह सकते हैं, और वो है अपनी नानी का घर।
जीजा जी, कल क्या हुआ आपको पता है? कल मेरी पत्नी ने आकर मुझसे पूछा कि खुशकिस्मत इंसान को इंग्लिश में क्या बोलते हैं।
तुमने क्या जवाब दिया?
मैंने कहा कि अनमैरिड बोलते हैं।
उसके बाद
डेंटिस्ट के पास जाना पड़ा।
डैडी,
आप ना अपनी जोक्स बंद करो जी। कॉफी लीजिए जीजा जी।
भगवान ने सिर्फ इंसानों को हंसने का वरदान दिया, इसलिए हमेशा हंसते रहना चाहिए।
कैसे हैं जीजा जी?
बिल्कुल ठीक हूँ।
शुरू में तो ये हालचाल पूछती हैं, उसके बाद सोने चांदी की बात करने लग जाती हैं।
हाँ? अरे अच्छा याद दिलाया आपने। जीजा जी, आपका दोस्त दुबई में रहता है ना, उसको बोल के मेरे लिए एक सोने का बिस्किट मंगवा दीजिए ना।
जरूर मंगवा दूंगा।
Thank you uncle.
कैसे हैं जीजा जी, आप कब आए?
हाय रवि। हे, टी शर्ट बहुत बढ़िया है।
<laughs> ये मुझे भैया ने दी है।
अरे कुछ नहीं जीजा जी, दुकान पर खरीदी थी तो लूज थी, घर पर आकर ट्राई किया तो टाइट निकली, इसलिए इसको दे दिया।
जीजा जी, हाँ? मुझे एक जरूरी काम से बाहर जाना है।
पिक्चर जा रहे हो ना उस बासु के साथ?
भैया है सामने।
जाओ जाओ, एंजॉय करो।
अरे ये क्या तुम धीरे धीरे काम कर रहे हो, जल्दी जल्दी हाथ चलाओ।
जी मालिक।
छिलका निकालो तो फल निकलता है, फल को फोड़े तो मलाई निकलती है, लेकिन इंसान के अंदर की बात निकालने के लिए क्या करना होता है? <laughs> है? <laughs> अरे लोगों के घर में त्योहार के दिन दामाद आते हैं, लेकिन यहाँ पर तो जब दामाद घर आता है तो ही त्योहार बन जाता है। डॉक्टर बन गया तो कौन सा तीर मारा? मैं ट्रैक्टर चलाता हूँ, वो टांके लगाता है, मैं बीज बोता हूँ। अरे मैं भी अगर पैसे लेकर शहर चला जाऊं ना तो देखना कितना बड़ा बिजनेसमैन बन जाऊंगा। अरे वाह।
ये लीजिए जी।
आंसू से ऊपर के माले में दिमाग है क्या?
कॉफी है जी।
उधार दिया है या गिरवी रखा है? मीठा लड्डू खाने के बाद कोई कॉफी पीता है क्या? पाउडर लगाए लेकिन अकल का अंधेरा है तू। कॉफी पिएंगे क्या?
पापा पापा, मैंने मम्मी से चॉकलेट दूध मांगा तो मना कर दिया।
है? सच कह रही हो अम्मा? अरे घर मेरा, किचन मेरा, चूल्हा भी मेरा है, तेरे बाप का क्या जा रहा है? जा चॉकलेट दूध लेके आ।
अभी लेके आती हूँ जी।
<laughs> एक बार ये बंटवारा होने दो, सारा दूध मलाई के साथ बाहर निकाल दूंगा इनका। दिमाग का दही कर दिया इस औरत ने।
क्या बिगड़ी हुई औलाद पैदा हुई है मुझे।
पापा,
ये बंद मुट्ठी एकता का प्रतीक है नाना जी।
इसका मतलब क्या है बेटा?
यूनिटी स्ट्रेंथ नाना जी।
अरे वाह मालिक, आपका नाती तो बिल्कुल आप पर ही गया है।
अरे वाह।
दिमाग खराब है इस बुड्ढे का।
अरे थोड़ा और डालिए ना।
जी जी लीजिए, थोड़ा थोड़ा लीजिए ना, लेना पड़ेगा।
हाँ, अब ठीक है।
मैं जीतूंगी।
तुम सब में फर्स्ट आओगे।
सुनिए जी।
हाँ?
आपका बड़ा बेटा आपसे कुछ बात करना चाहता है।
क्या कहना है उसे?
और क्या होगा, एक ही बात है, जायदाद का क्या सोचा आपने?
तो हर बार वही पुराना सवाल पूछेगा तो नया जवाब क्या मिलेगा? कुछ नया पूछना है तो पूछ।
जायदाद के बारे में नहीं तो क्या ढोकला फाफड़े के बारे में पूछूं? बंटवारा नहीं हो रहा है इसलिए मैं और मेरी फैमिली इस घर और गांव में सड़ रहे हैं। मेरे 3 दोस्त तो शहर में जाकर सेटल भी हो गए और मेरे को देखो, गंदी नाली का कीड़ा बन के बैठा हूँ।
अरे बेटा, सिर्फ दीवारों से घर नहीं बनता, लोग मिलकर रहें तो घर बनता है। और खेत बांटने के लिए नहीं होते, बोने के लिए होते हैं। सूर्यराव, जरा समझाओ इसे।
हमारे टुकड़ों पर पलने वाले से मुझे कुछ समझने की जरूरत नहीं पिताजी।
यह हमारे परिवार का सदस्य है।
जाने दीजिए मालिक। दामाद होते हुए आप सबके बीच बोल रहा हूँ, माफी चाहता हूँ मैं, लेकिन बाबूजी सही कह रहे हैं।
क्या सही है, हैं? शादी हो गई फिर भी गांव के सब लोग मुझे इनका बेटा कहकर पुकारते हैं। इनके मेहमानों की सेवा करना, नारियल के छिलके निकालना, मेरा कुछ वजूद ही नहीं इस गांव में और घर में। मैं तो थूकता हुआ ऐसी जिंदगी पर।
बेटा, बंटवारा करने से घर के सारे लोग बिखर जाएंगे।
आपने बेटे पैदा किए और उनको बड़ा करके छोड़ दिया, लेकिन उनके जिंदगी के पतंग की डोर अभी भी अपने ही हाथों में रखी है आपने। आप तो यही चाहते पिताजी कि आपके बेटे आपकी तरह गांव में सड़ते रहें, लेकिन मेरे से ये नहीं होगा, बताता हूं। मुझे जायदाद का बंटवारा चाहिए, वो भी आज के आज।
अगर ये शहर जाकर कुछ करना चाहता है तो इसे इसका हिस्सा दे दीजिए ना जी।
ठीक है, तुम लोगों की क्या राय बताओ।
बोलो ना, सबका मुंह सिल गया क्या?
जो पिताजी बोलेंगे मैं वही करूंगा।
तू बोल बहन।
पिताजी, हम लोग को भी शहर में बिजनेस करना है, तो हम लोग को बंटवारा चलेगा। हाँ?
जोयो, तू बोल बे छोटे, बोल सुतायो।
जायदाद का बंटवारा हो ये मैं नहीं चाहता।
अरे रे रे, नहीं नहीं, ये हमारे घर के अंदर की बात है, हैं? चुप रहो तुम।
अरे पगले, बेटा हो या दामाद हो, दोनों में कोई फर्क नहीं।
दामाद जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। यह जायदाद मैंने अकेले कमाई है, पर मेरे अंदर जरा भी लालच नहीं है कि सिर्फ मैं ही इसके ऊपर हुकूमत चलाऊं। और ये सब कुछ क्या मैं ऊपर लेकर जाऊंगा? अरे ना समझ, मैं अपने तीनों बेटों और दोनों बेटियों को ही तो ये सब देकर जाऊंगा। पर सुन लो, तुम सब इस परिवार के सदस्य बनकर रहोगे तभी तुम्हें अपना हिस्सा मिलेगा। ये मेरा आखिरी फैसला है।
क्या कहा आपने? अपने सारे अरमानों का गला घोटकर हम सबको यहीं पर मरना होगा, है कि नहीं? सुनो सब, इनका अपना पेट तो भर गया है, बेटों का कुछ भी होने दो, इनको क्या है, ये हमें इधर ही सड़ाएंगे। हिस्सा देना है तो दो, नहीं तो मत दो। सुखबर, ये सारी जायदाद अपने साथ ऊपर ले जाएंगे।
भाई साहब, जायदाद के लिए पिताजी से ऐसे बात करना गलत है।
और बाप बेटे के निजी मामले में दामाद का बोलना भी गलत है।
भाई साहब, ऐसे बात करना गलत है। देखिए, आप मुझसे तमीज से बात कीजिए।
अरे तमीज किसको सिखा रहा तू?
भैया,
अरे तो है कौन?
आज तो इसने सारी हदें पार कर दी।
आप उसे खुश देखना चाहते हैं और वो शहर जाकर रहना चाहता है, लेकिन फैसला तो आपके ही हाथों में है। लीजिए दूध पीजिए।
हम लोग जा रहे हैं।
भैया आप कहाँ जा रहे हैं? सुनिए, अब सब कुछ आपको ही संभालना है ना। अगर आप चले जाएंगे तो फिर।
जो इस परिवार में रहेगा उसी को हिस्सा मिलने वाला है ना। मुझे कुछ नहीं चाहिए। सब लोग यही बोल रहे हैं, मैंने अपने बाप को जीते जी मार दिया, जीते जी जला दिया, उनका मुंह तो बंद नहीं कर सकते, इसलिए मैं ही गांव और जायदाद छोड़कर चला जाता हूं।
भैया, अभी तो पिताजी की 13वीं भी नहीं हुई है।
अरे जो होना था वो हो गया, अभी 13वीं से क्या मतलब। जा रहा हूं मैं।
भैया, भैया नहीं, नहीं भैया, भैया रुक जाइए।
करीब 20 सालों से आप अपने बेटों का इंतजार कर रही हैं और कब तक इंतजार करेंगी माँ जी?
वक्त बदल सकता है तो इंसान भी बदल सकता है। मैं आखिरी सांस तक उसका इंतजार करूंगी।
इनकी पवित्र आत्मा और आपके मन की शांति के लिए लगता है भगवान को ऊपर से नीचे आना ही पड़ेगा।
अरे नानी माँ, माँ देखो नानी माँ का फोन है, ये लो बात करो ना।
माँ आप कैसी हो माँ?
पता नहीं मैं कब तक जीऊंगी।
जी जी, ये कैसी बातें कर रही हैं?
नानी माँ आप दुखी मत हो, देखना एक दिन सारे मामा मौसी सब वापस आ जाएंगे, वो दिन जरूर आएगा नानी माँ।
अगर तेरी बात सही निकली तो मैं माता जी के दर्शन के लिए जाऊंगी।
नानी माँ सब काम छोड़कर मैं आपसे मिलने आना चाहता हूँ।
नहीं बेटा बिल्कुल नहीं, तेरे पापा बहुत गुस्से वाले हैं, तू तो जानता है ना वो कैसे हैं।
हाँ जानता हूँ माँ।
माँ अभी इनके आने का टाइम हो गया है, मैं आपको बाद में फोन करती हूँ, ध्यान रखिएगा।
ठीक है बेटा।
ये क्या है माँ, नानी माँ कितनी दुखी है, एक ही दुख में जिए जा रही हैं, वही पुरानी बातें और वही पुराने झगड़े।
उस दिन तुम्हारे पापा की जो बेइज्जती हुई थी, उनका अपमान हुआ था, वो आज तक नहीं भूल पाए हैं बेटा। मुझे भी अपनी माँ से मिलना है, मेरा भी दिल करता है कि उनसे जाकर मिलूं।
आपके भाइयों का मन नहीं करता एक बार माँ से मिलने का?
तू तो अच्छी तरह जानता है ना कि तेरे सब मामा कैसे हैं।
वैसे ये सारे मामा है कहाँ आजकल?
आइए आइए आइए, पीके बाबूराव जी, A1 contractor.
क्या बात है, आपके शब्द सुनकर मेरे कानों में कितनी ठंडक महसूस हो रही है, आपको क्या बताऊं। <laughs> वैसे अभी मैं A1 contractor बना नहीं, आपने बुलाने में जल्दी कर दी।
क्या पता आप कभी भी बन जाएंगे।
आप मुझे पोर्ट का कॉन्ट्रैक्ट दिलवा दीजिए तो मैं A1 contractor जरूर बन जाऊंगा, और वो सब आपके हाथ में है सर जी।
<laughs> आपके ही हाथ में है।
ब्लैक या व्हाइट?
एकदम पॉइंट पर है। <laughs> देखिए करोड़ों रुपए गिनने में तो घंटों लग जाएंगे, और फिर आजकल कैश को संभालना बहुत मुश्किल है, ये तो आप जानते ही हैं। 10-12 करोड़ का कोई प्लॉट हो तो बता दीजिए, मेरे लिए अच्छा रहेगा।
जमीन की बात कर रहे हैं?
वो क्या है कि मेरी पत्नी हनुमान जी की बहुत बड़ी भक्त है, एक मंदिर बनवाना चाहती हैं, और रिटायरमेंट के बाद भी मेरे पास भी पूजा पाठ के सिवा क्या काम बचेगा। अगर सूरत में 10-20 एकड़ की कोई जमीन हो तो जरा देख लीजिएगा।
सूरत में तो लैंड बहुत महंगा पड़ेगा।
वैसे इस टेंडर के लिए मार्केट में बहुत कंपटीशन है।
15 दिन के अंदर भाभी जी के नाम पर 20 एकड़ की जमीन होगी, मैं बोलता हूं आपको। <laughs> वो टेंडर का एप्लीकेशन फॉर्म अगर आप दे दे तो।
<laughs> वो तो मैं आपको पहले ही देना चाहता था, लीजिए।
<laughs> Thank you sir.
<laughs> सदा खुश रहिए।
साला 20 एकड़ का लैंड तो ऐसे मांग लिया इसने जैसे कोई मिठाई की दुकान में जाकर 20 किलो की बर्फी मांग रहा हो।
आजकल तो मालिक बर्फी के भाव भी बहुत बढ़ गए हैं।
फालतू की बकवास बंद कर और पहले जाकर सूरत में 20 एकड़ का लैंड ढूंढ।
फालतू की बकवास बंद कर और पहले जाकर सूरत में 20 करोड़ का लैंड ढूंढ।
<laughs> <laughs> अरे चौधरी साहब कैसे हो?
घर वाली को सस्ती साड़ी देता है, बाहर वाली को कीमती बनारसी साड़ी। मेरे पैसे कब लौटाएगा?
अरे क्या घर वाली बाहर वाली, अपना बताओ क्या चल रहा है?
ज्यादा नाटक मत करो। फोन करता हूँ तो तेरा ये पीए फोन उठाता है, तेरा वॉचमैन बाहर धकेल देता है।
क्या रे, फोन आएगा तो बताना चाहिए ना। हाँ? इसको काय को इतना परेशान करके रखा है तूने?
ए,
Sorry sir.
<laughs>
मुंह बंद रख अपना। दोनों मिलके मेरे को गांडा बना रहे हो। मैंने तुम्हें जो 10 करोड़ रुपए दिए थे ना, अभी के अभी मुझे उस 10 करोड़ का हिसाब चाहिए, नहीं तो।
ए चौधरी शांति शांति। इंसान की जुबान की कुछ कीमत होती है। तू आजकल कुछ ज्यादा ही बोलने लग गया है। आ तेरे को मैं कहानी सुनाता हूँ।
कौन सी?
एक भूखे सांप को एक आदमी ने दूध पिलाकर पाला पोसा और बड़ा किया। दूध पीने के बाद वो सांप ने उसी आदमी को काट दिया और वो मर गया। इससे हमें क्या सीख मिलती है बता?
वो सांप बेवफा निकला।
नहीं, वो आदमी ही गधा निकला।
क्या?
अरे सांप बोलेगा तो काटेंगे ना चौधरी जी, और मैं तो एक सांप हूँ।
तुम्हारे को जब 10 करोड़ चाहिए था तो कुत्ते की तरह मेरे पीछे पड़ा था। तुम्हारे जैसे लोगों की वजह से अभी आजकल लोगों का कुत्ते पर से भी विश्वास उठ गया।
बताया ना मैं एक सांप हूँ, कुत्ता नहीं। देख तेरे को गली का कुत्ता बना के घुमाऊंगा मैं। इस बात को ज्यादा बड़ा मत चौधरी।
अब तुम्हारे को बताऊंगा मैं कौन हूं।
अच्छा, दिल्ली के असेंबली तक जाएगा क्या?
इतने दूर जाने की जरूरत नहीं।
तुझे जो करना है कर, रास्ता ना अब चल।
ए, तेरा अंत नजदीक है।
चले।
कहीं वो कुछ करेगा तो नहीं सर?
कौन है चौधरी?
हाँ।
अगर वो समझदार होता ना तो मुझे पैसा ही नहीं देता, और अगर ताकतवर होता तो डराता नहीं। उसके बारे में सोच मत तू। जिसे देखो मुझे ही बोलता है तुझे देख लूंगा तुझे देख लूंगा। अरे कोई पिक्चर का हीरो हूं क्या मैं? हैं? माँ, ओ मेरी माँ,
आ रही हूँ डैडी।
जब मैं घर के बाहर जाऊं तुझे देखते हुए जाऊं, और बाहर से अंदर आ जाऊं तू सामने होनी चाहिए। और अब तो तेरा बाप A1 contractor बनने वाला है।
Really?
हाँ, ये Tender form देखो देखो, इसे जाकर अपने हाथों से मंदिर में रख दे।
Congrats daddy. ठीक है डैडी।
और तू कब सीता कंस्ट्रक्शन की एमडी बनेगी बोल?
जस्ट 1 ईयर डैडी, ये सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स हो जाए फिर तो यही काम करना है।
अगर इंसान को सफल होना है ना तो बेटी पैदा होनी चाहिए, और मेरी बेटी तो 10 बेटों से बढ़कर है।
रमेश, टारगेट कंप्लीट हुआ क्या?
Yes sir.
What about you Vitthal?
Yes sir.
Ramana, तुम्हारा?
डील नहीं हुई सर।
What happened?
Customer को डील समझ में ही नहीं आई।
Shut up. Customer का दिमाग देखकर प्रोग्राम चेंज कर देना चाहिए, तभी टारगेट कंप्लीट कर पाओगे। Is it clear?
Yes sir.
Good.
क्या भाई, ये इतना खड़ूस क्यों है?
मुझे कंपनी में 5 साल हो गए हैं, इन्हें हंसते हुए कभी नहीं देखा। ये ऐसे ही है।
टन टन, मेरी कृति के लिए गर्मा गर्म समोसे। नहीं माँ, मुझे नहीं खाना, मुझे बस वो झुमके चाहिए। अरे कितनी बार समझाऊं तुझे, तेरे डैडी ऑफिस में कितने बिजी रहते हैं, फ्री होंगे तो बनवा देंगे। मैं जब छोटी थी तब से लेके आज तक डैडी हमेशा बिजी रहते हैं। मेरी प्यारी कृति को गुस्सा आ रहा है। ये ले बेटा, थोड़ा सा खा ले।
मजा आ गया।
लगता है डैडी आ गए हैं।
अब क्या हुआ रमना?
सर।
मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया ना, तुम्हारे पास। एक मिनट होल्ड करो।
Yes sir.
बेटा, क्लासेस ठीक चल रही है ना?
जी पापा।
होमवर्क खत्म किया क्या?
होमवर्क कर लिया।
हाँ कर लिया डैडी।
गुड। हाँ रमना, मेरी बात सुनो, 2 तारीख तक तुम्हारा टारगेट पूरा होना चाहिए, मैं कुछ सुनना नहीं चाहता।
ठीक है सर।
मम्मी, हम जिस तरह हमें स्कूल से होमवर्क मिलता है, क्या डैडी को भी ऑफिस से होमवर्क मिलता है?
मम्मी, मैं ये सोच रहा था कि पापा के साथ बहुत दिनों से टाइम स्पेंड नहीं किया।
1 किलो चीनी, ये लीजिए डिटर्जेंट का पैकेट।
क्या क्या लिया इन्होंने?
1 किलो चीनी और एक सर्फ का पैकेट, 50 रुपए हुए।
500 का छुट्टा है।
<laughs> भाई साहब कुछ और चाहिए?
जी नहीं, और कुछ नहीं चाहिए।
अच्छी तरह याद कीजिए ना, घर से निकलते वक्त आपकी पत्नी ने तो कुछ बोला ही होगा, आपके बेटे ने चॉकलेट मांगी होगी, कुछ तो मंगाया होगा ना।
अच्छा,
आज इसकी जेब कटेगी।
लगता है भूल गए। ठंडा वाला कोल्ड ड्रिंक पीते हुए सोचिए ना। सुनिए जी, ठंडा वाला कोल्ड ड्रिंक दीजिए।
हाँ।
Orange orange.
आपने सुना ना इन्हें क्या चाहिए? चाहिए।
ये लीजिए आपकी कोल्ड ड्रिंक।
<laughs>
नहाने का एक साबुन।
और एक साबुन से कुछ होता है क्या? इतनी बड़ी फैमिली है भाई साहब आपकी, 2-3 और ले लीजिए ना।
जी बिल्कुल मैडम।
हाँ सुनिए जी। <laughs>
ये लो 3 साबुन।
एक छोटा वाला पेस्ट।
अरे छोटे वाले से क्या होगा, बड़ा लेंगे तो 3-4 महीने तक चलेगा ना।
अच्छा।
इस्तेमाल नहीं करेंगे तो जिंदगी भर चलेगा।
नहीं तो तुम्हारी तरह बास आएगी। और कुछ लेंगे?
और कुछ?
बस कर भाग्यवान।
वो पॉपकॉर्न का पॉकेट रखिए। और कुछ लेंगे भाई साहब?
अब कुछ नहीं चाहिए।
ये हो गया, ये हो गया। आप जो ठंडा पी रहे हैं ना, उसको मिलाकर 495 हो गए। छुट्टा देती हूँ ना जी। छुट्टा नहीं है भाई साहब, ये चॉकलेट देती हूँ।
अब दिन में चॉकलेट दिखा दी, Thank you.
थैली फ्री में दे रहा हूँ।
आते रहिएगा। हाँ के
घर में हम 3 ही लोग हैं, अब अगले साल मिलूंगा आपसे।
Oh God, no.
In the name of the Father, Son and the Holy Spirit.
Oh.
Amen.
Oh God, no.
What happened?
It's a crash. Our shares have gone down.
First you relax.
How can I stay relaxed?
Life में मनी के अलावा भी बहुत कुछ होता है।
What else?
What else? Kids.
पहले मैं कुछ प्रॉपर्टी बनाना चाहता हूँ। बच्चे प्लान करने से पहले मैं कुछ तैयारी करना चाहता हूँ। Please understand me.
अरे बाप रे! मालकिन, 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 क्या हुआ मालकिन?
बस मुझे नहीं चाहिए, उसे दो।
बेटा तू खा।
जानकी।
माँ कैसी है माँ?
मैं ठीक हूँ, तुम सब कैसे हो? बेटा तू क्या कर रही है वहाँ पर?
मैं बताता हूँ। मालकिन को 2 दिन पहले चक्कर आ गया था, वो गिर गई थी। 2 दिन से माँ जी हॉस्पिटल में रही, आज ही वापस आई हैं। माँ जी
जा तू यहाँ से जा।
माँ अब तबीयत कैसी है?
अब मैं बूढ़ी हो रही हूँ ना, भगवान बुलाना चाहता होगा।
माँ ये कैसी बातें कर रही हो?
मैं तुम सबको एक साथ देखना चाहती थी बेटा, पर तुम सब क्या चाहते हो ये कभी नहीं सोचा। इसलिए अब मैंने जायदाद का बंटवारा करने का फैसला किया है।
इतनी जल्दबाजी क्यों कर रही हैं आप?
इसी बहाने मैं तुम सबके साथ कम से कम 2-4 दिन रह लूंगी। मैं अपनी बेटियों को, दामादों को, पोतों को, सबको देखने के लिए तड़प रही हूँ। मैंने आज सबको फोन करके कहा है कि मैं जायदाद का बंटवारा कर रही हूँ। 20 साल पहले जो झगड़ा हुआ, दामाद जी का अपमान हुआ, उन्हें समझा कर तो किसी भी तरह उन्हें लेकर यहाँ आ जा बेटिया।
मैं कोशिश करूंगी माँ, आप अपना ख्याल रखिएगा। अच्छा फोन रखती हूँ।
हम
क्या हुआ माँ?
नानी की तबीयत अचानक बिगड़ गई है, शायद उनकी तबीयत ज्यादा खराब है।
माँ हम सबको एक बार देखना चाहती हैं जी।
तुम लोग जाओ।
पापा एक मिनट।
क्या है?
उस वक्त जो हुआ उसमें आपकी गलती नहीं थी पापा, लेकिन पिछले 20 सालों से वहां नानी माँ और यहां हम लोग सजा काट रहे हैं बस। बचपन में मेरे सारे दोस्त छुट्टियों में अपनी अपनी नानियों के घर जाया करते थे, लेकिन मैं कभी नहीं गया। मुझे बहुत दुख है इस बात का। चाहता तो आपको बिना बताए नानी माँ के पास जा सकता था, लेकिन मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूं पापा। हम कभी अपने कजिन्स या फ्रेंड्स के घर ज़्यादा देर नहीं रुक पाते, बोर हो जाते हैं। लेकिन सिर्फ नानी का घर पराया नहीं, अपना होता है। गुस्सा जुबान पर रहना चाहिए, दिल में नहीं उतरना चाहिए। मामा ने जो किया बहुत बड़ी गलती थी, लेकिन प्यार दिल और जुबान दोनों पर रहना चाहिए। आप जानबूझकर गलती कर रहे हैं। बेचारी नानी माँ अपनी बेटी आपके हाथों में दे दी और बस उसे एक बार देखना चाहती है। मैं आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूं, प्लीज पापा।
हाँ बेटा, तुम्हारे मामा जी ने गुस्से में जो किया था, मैं भी उसे लेकर 20 साल से अभी तक गुस्से में था। थोड़ी सी कड़वाहट और दुख मेरे मन में आज भी है। तुम्हारे मामा जी ने मेरे ऊपर हाथ उठाकर गलती की थी और मैंने तुम्हें रोककर गलती की, पर अब नहीं रोकूंगा। तुम अपनी नानी के घर, ये अपनी माँ के घर और मैं अपनी सास के घर, यानी अपने ससुराल कभी भी जा सकता हूँ, कभी भी आ सकता हूँ, कोई रोक टोक नहीं है। <laughs>
Thank you पापा।
जिस दिन उस ऑफिसर ने हमसे 20 एकड़ की जमीन मांगी, उसी दिन मेरी माँ का फोन आ गया कि आकर जायदाद के बंटवारे की सेटलमेंट कर लो। <laughs> तुम सुपर हो बाबूराव, सुपर हो तुम, super. Control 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 Baburao, control.
सुनिए जी।
बोलिए जी।
जूस जी
लाइए जी। आखिर माँ ने मुझे फोन कर ही दिया, मुझे जाना ही पड़ेगा गांव में। क्या बोलती तू?
सुनिए ना, आपने गांव जाने के बारे में क्या सोचा है?
दुकान के बारे में इतना क्या सोचना, एक दिन में ही तो अपना हिस्सा लेकर आ जाएंगे।
वहां जाएंगे तो इन्वेस्टमेंट के लिए जो पैसे चाहिए आराम से मिल जाएंगे। एक बार अपना हिस्सा मिल जाए तो बच्चे भी प्लान कर लेंगे।
हाँ, मिट्टी की खुशबू, it's awesome. भैया गाड़ी रोको।
अरे क्या हुआ?
तुम जाओ माँ, मैं गांव घूम कर आता हूँ।
अरे बेटा, नानी का घर तो याद है ना?
याद है माँ, मैं आ जाऊंगा। ड्राइवर संभल के जाना।
जल्दी आ जाना।
ये बंद मुट्ठी एकता का प्रतीक है नाना जी।
इसका मतलब क्या है बेटा?
यूनिटी स्ट्रेंथ नाना जी।
अरे वाह मालिक, आपका नाती तो बिल्कुल आप पर ही गया है।
सूर्यराव काका।
तुम कौन हो बेटा?
हाथ ऐसे खुले मत रखिए, मुट्ठी बंद करने में ही ताकत होती है। आपका पोता तो बिल्कुल आप ही पर गया है।
ओह संतोष बाबू आप।
ये कौन है भैया? आप इसको देखकर इतना खुश काहे हैं?
अरे कौन है क्या, अपनी सीता लक्ष्मी जी का नाती है।
ऐसा कहा?
बेटा मम्मी पापा सब ठीक है ना?
सब ठीक है काका जी।
नानी की तबीयत ठीक नहीं है, उन्हें देखने आए हो?
जी काका, जब तक नानी माँ ठीक नहीं हो जाती मैं यहीं रहूंगा।
बहुत अच्छी बात है, चलो इसी बहाने आप नानी को और नानी आपको देख पाएंगी।
हाँ काका, और आप कैसे हैं?
मुझे क्या होगा, आपके नाना नानी के आशीर्वाद से बस अब आराम की जिंदगी गुजार रहा हूँ। आप यहाँ 2-4 दिन तो है ना, कभी हमारे घर पर भी आइए ना।
जरूर आऊंगा काका।
चलता हूँ बेटा।
हाँ, ठीक है।
आइएगा जरूर। <laughs>
भैया नेट रिचार्ज है क्या?
है ना भैया, 4G भी है, सुपर फास्ट है, पेटीएम रिचार्ज भी कर सकते हैं।
ओह अच्छा।
अर्जेंट है, बहुत अर्जेंट है। सुनो बेटा, एक छोटा सा काम है, तुम दुकान पर बैठो, हम अभी आते हैं। अरे रोकिए तो सही, 5 मिनट में आते हैं। अर्जेंट है प्लीज। कैसा गुड़गुड़ा दिया है भाई।
कमाल का आदमी है, इसकी दुकान संभालो। अरे वाह, बिस्किट रखा है। अरे
ए सुनो, न्यूज़पेपर देना।
हेलो, क्या कर रही है वो? आज का पेपर है।
कभी कभी हो, मुझे क्या करना है? कितनी धूल है यहाँ, साफ करने नहीं होता। तुम्हारा काम मैं कर रही हूँ तो शुक्र मनाओ।
हाँ।
ये कोई चिप्स है? इसे चिप्स कहते हैं?
जिसने बनाया उससे जाकर पूछो।
अच्छा, तो पैसे भी जाकर उन्हें ही दूं क्या? सिगरेट है क्या?
आप सिगरेट भी पीती हैं क्या?
नहीं, बस फूंकती हूँ। सिगरेट है या नहीं? ए, इस शॉप के ओनर तुम ही हो ना? सिगरेट कहाँ है ये भी नहीं पता?
हेलो, मैं इस शॉप का ओनर नहीं हूँ, वो कहीं बाहर गया है, कुछ देर के लिए दुकान देख रहा हूँ।
Oh my God, sorry sorry, मैंने आपको गलत समझ लिया।
<laughs> कोई बात नहीं।
<laughs> मैं तो शक्ल देख कर ही समझ गई थी, तुम दुकान चलाने लायक बिल्कुल नहीं हो।
इसकी तुम मैं मुफ्त के चिप्स खा रही है। ए, उठ, चल पैसा निकाल।
ओवर रिएक्ट क्यों कर रहे हो?
10 रुपए के लिए इतना नाटक। ये ले तुम्हारे पैसे।
और उस पेपर के पैसे कौन तेरा बाप देगा?
बाप पर मत जा, समझा?
अच्छा बाप नहीं तो किस पर जाऊं?
अरे भाई बहन की तरह काहे लड़ रहे हो? हम पेपर।
अरे आप रुको। चल उठा उठा, फोल्ड करके दे।
जिंदगी में इतना घटिया आदमी आज तक नहीं देखा।
हाँ हाँ, बाप के पैसों का कितना रौब झाड़ रही है।
साबित कर दिया कि आप सीता लक्ष्मी जी के ही नाती हैं।
चलता हूँ।
हाँ।
अरे रुको रुको रुको, ये क्या कर रहे हो तुम लोग? कब से तुम लोगों ने पैंट नहीं धोई है?
लास्ट ईयर दिवाली पर धोई थी, तुम्हें इसे क्या लेना देना?
ऐसे बात करते हैं, ठीक से बात करने नहीं आती क्या हम लोगों से?
आप क्या मेरी गर्लफ्रेंड है जो मैं आपसे बातें करूं? चलो जाओ यहाँ से।
चलो सबके सब
सबके सब सठिया गए हैं।
चलो। अरे मोटू,
तेरी शक्ल तो मुझे नहीं मालूम, पर तुम्हें कैसे पता कि मैं ही मोटू हूँ?
इस पूरे गांव में तू एक ही तो मोटू है ना। अरे यार मैं संतोष हूँ।
हाँ?
कुछ याद नहीं आया? अरे तू बचपन में हमारे गांव में आया था, हम साथ में खेला करते थे।
अरे संतोष तू है?
हाँ। ये कर क्या रहे हो तुम लोग?
अरे हम कोई रईस थोड़ी ना है जो हमारे पास ढेर सारी पैंट होगी, एक पहनते हो दूसरे को यहाँ पर टांग देते हैं। पैंट हम डिस्काउंट पर ही खरीदते हैं, बार बार धोएंगे तो फेड हो जाएगी ना।
अरे ऐसा करोगे तो फटेगी नहीं?
फट जाएगी तो हम लोग चुप बैठेंगे क्या? हम उसे नया फैशन बना लेंगे। अगर नीचे से फटेगी तो उसे काट के हम शॉर्ट पैंट बना लेंगे। अगर उससे भी काम नहीं चला तो उसे काट के हम चड्डी बना लेंगे। उसके बाद जरूरत पड़ी तो उसे काट के हम पोछा बना लेंगे। ऐसे छड़ी पकड़ो और इसे ऐसे घुमाओ।
आज मुझे बहुत खुशी हो रही है।
क्यों रे संतोष, इतने दिनों के बाद तू मुझे मिला इसीलिए ना?
नहीं, क्योंकि तू आज भी पहले जैसा फुकरा ही है। अब मुझे नानी माँ के घर ले चल।
नानी के घर? मेरी नानी के घर नहीं ले जाऊंगा।
अरे मैं अपनी नानी की बात कर रहा हूँ।
अच्छा अपनी नानी की बात कर रहा है। हे गाइस, तुम कैरी ऑन करो। I will come.
ठीक है ठीक है।
5, 6, 7। कोई तोप है क्या? अभी जाकर उसे पकड़ती हूँ।
रमना, हेलो, देखो मेरी बात सुन रहे हो ना?
बेंगलुरु वाले देखते हैं।
क्या आवाज नहीं आ रही है? ये रुको। हाँ रमना, आवाज आई?
अभी Hello hello.
हाँ अभी सुनाई दिया?
हाँ सर,
मामा जी।
हाँ रमना, इस बार कंपनी को कम से कम 2 गुना मुनाफा होना चाहिए। कम से कम 5 लोगों को टारगेट पूरा करने में लगा दो। रमना मेरी बात समझ रहे हो और सुनो, कम से कम 3 नए लोग ज्वाइन करने चाहिए।
मामा? लगता है ये फोन पर बहुत बिजी है। अगली बार तुम फोन पर ही हाई हेलो कर लेना।
नानी माँ, आपका घर बहुत अच्छा है।
सीता महालक्ष्मी निवास। चल।
हाथ में क्या लग गया?
पेंट यार।
माँ देखो, तुम्हारा नाती आ गया।
अरे जाके धो लेना।
ए संतोष।
देख रहा है?
हाँ?
नानी माँ,
कितना समय लग गया तुझे अपने घर से यहाँ तक आने में।
आप ठीक तो है ना?
बचपन में मेरे आंचल में छुप जाया करता था, अब देखो कितना बड़ा हो गया।
नानी,
तुम सब आने वाले हो, इस खुशी में घर को पेंट करवाया, भूल ही गई थी। तुम लोग के आने से जो खुशियां मिलेगी उसके आगे ये रंग कितने फीके हैं। देखो तो तुम्हारे हाथ भी गंदे हो गए।
कोई बात नहीं नानी माँ, एक बार धोकर निकल जाएगा।
देखना इस साड़ी में मैं कितनी सुंदर लगूंगी।
अरे सोने वाली मौसी, कैसी हैं?
अच्छा। हाँ? अच्छी हूँ। हुई जी?
मेरा बेटा संतोष।
ये मेरी बेटी सवर्णा है।
हाय भैया।
हाय स्वर्णा। हाय मौसा जी।
हाय।
हाँ हाय हेलो हो गया तो चलिए जी।
ये लो बच्चों, ये लो।
हेलो मामी, कैसी हैं?
अरे मैं बहुत अच्छी हूँ, तुम कैसे हो?
मैं ठीक हूँ।
ए, तुम्हारे भैया हैं, हाय तो करो।
हाय।
हाय।
हाय। नानी माँ, ये फॉरेनर कौन है?
हाँ
अरे आजकल क्या है कि लोग पिज्जा पास्ता बहुत खाते हैं ना, उसी को बनाने के लिए नानी ने इसे बाहर से बुलाया है ना नानी?
अरे तो चुप कर, ये यूएस वाले मामा की पत्नी है, दोनों ने वहीं पे शादी की थी। बेटी सुनो यहाँ आओ।
या
यूएस वाले मामा तो बहुत खुशकिस्मत है जो वहां पे शादी कर ली। अगर यहाँ शादी करते तो कोई बेकार सी लड़की उनके गले पड़ जाती।
हाय मामी।
hi.
Sandra.
Yes.
Hey Santosh, कितना बड़ा हो गया यार तू, आजकल कर क्या रहा है?
हाय मामा जी। MBA।
That's nice. Sandra, wanna have a word?
Okay, excuse me.
या
माँ, बड़े भैया भी आ रहे हैं।
हाँ।
अरे संतोष, ये बड़े मामा है ना, कितने मोटे हो गए हैं।
हाँ यही है।
लगता है ये अभी तक बिल्कुल बदले नहीं। जरा देख कैसे पूरे घर को घूर कर देख रहे हैं।
अम्मा, अम्मा,
नानी पर ध्यान भी नहीं दिया।
कहाँ हो?
हाय डैडी, आप मेरे लिए सेब लाए हैं?
<laughs> तुम्हें पसंद है ना, इसके लिए ले आया। अच्छा है ना?
Thank you daddy.
तो दुकान पर नखरे दिखाने वाली इनकी बेटी है।
अरे भैया, कैसे हैं आप?
जिंदा हूं बस।
संतोष यहाँ।
हाँ माँ।
<laughs> भैया, ये मेरा बेटा है संतोष। अच्छा, तो ये दुकान वाला बुआ का बेटा है।
करता क्या ये?
MBA करूँ छू।
<laughs> आजकल हर दूसरा आदमी MBA कर रहा है। वैसे तेरा डॉक्टर बाप कहाँ है?
उनका एक अर्जेंट ऑपरेशन था, खत्म करके आ जाएंगे।
अरे नहीं नहीं, उसे मना कर दे। अगर वो 20 साल पहले नहीं आता तो आज हमें नहीं आना पड़ता। <laughs> उधर वो घायलों को मरहम लगाता है और इधर आकर हम लोगों को घायल कर देता है।
20 साल पुरानी बातों को करने का क्या फायदा?
जब चोट गहरी होती है ना, जख्म तो फिर भी भर जाता है, लेकिन निशान जिंदगी भर रहता है।
जवाब देना मुझे भी आता है मामा, पर मुझे ये संस्कार नहीं मिले।
हाँ?
तुम सब यहाँ पर आए, इस बात की मुझे बड़ी खुशी है। अब मैं तुम सबको हमारी जायदाद के बारे में बताना चाहती हूँ। 100 एकड़ जमीन, 5 एकड़ नारियल के खेत और ये घर, जैसा तुम्हारे पिताजी चाहते थे। 100 एकड़ जमीन तुम सब में बराबर बराबर बांट दूंगी और नारियल के खेत जब तक मैं जीऊंगी वो मेरा सहारा रहेंगे। मेरे जाने के बाद सारे खेत, ये घर, सब कुछ तुम्हारा होगा। अगर किसी को कोई ऐतराज हो तो मुझे इसी वक्त बता दो।
मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है माँ जी।
मेरी तरफ से तो डबल ओके है माँ।
Okay for me.
तो फिर कल ही रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं।
अरे क्या भैया, इतने दिनों बाद सब साथ आए हैं, एक दिन साथ रह लेते हैं ना, उसके बाद आराम से रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे।
शुरू हो गई तुम। वही तो मैं सोच रहा था कि तुम्हारे पति की कमी आज कौन पूरी करेगा, तो तू शुरू हो गई। सरस।
मुहूर्त मिलने के लिए निकालते हैं, बिछड़ने के लिए शुभ मुहूर्त नहीं होता।
रजिस्ट्रेशन तो कल हो के रहेगी। किसी को कोई ऐतराज है क्या?
देखिए, जो करना है जल्दी कीजिए, मुझे ऑफिस में बहुत सारा काम है।
बिल्कुल सही, अगर कल ही रजिस्ट्रेशन हो जाए ना तो परसों सब अपने अपने घर भी जा सकते हैं।
हाँ भैया, जिस काम के लिए सब लोग आए हैं पहले वो करना चाहिए।
मैं डॉक्यूमेंट्स रेडी करता हूँ।
अरे किशोर।
हाँ बोलिए सर।
सुनाई दे रहा है?
हाँ,
जरा मेरा एक काम कर दे, कल शाम की 4 तत्काल टिकट बुक कर दे, जल्दी करना। हेलो।
ओके सर, ओके sir,
सीढ़ी पर चढ़ के बात करनी पड़ेगी।
दीदी, आज शाम की हमारी फ्लाइट की टिकट्स ऑलरेडी बुकड हैं, मेरी प्लानिंग कभी फेल नहीं होती।
कल शाम की टिकट बुक करवा देना, ठीक है, जिससे कि हम परसों अपने घर पहुंच जाए और दुकान संभाल सके। चलो। तूने मुझे माँ क्यों बनाया? जायदाद ही बना देता भगवान, कम से कम मेरे बच्चे मुझे अपने पास रखते।
सोचा था सब आएंगे तो नानी खुश रहेगी, लेकिन ये सब तो एकदम मतलब ही निकले यार। सीता माँ जरा सुनिए तो। देखा मेरी कितनी रिस्पेक्ट करती है, एक बार में ही चली आई।
अरे उसे क्यों बुला रहा है?
अरे ये मेरी पक्की दोस्त है, बचपन में मेरे साथ खेला करती थी, मेरी बहुत रिस्पेक्ट करती है।
सीता माँ क्यों कहा? तेरी माँ लगती हूँ मैं और तू मेरा बाप लगता है।
अरे सीता माँ तो मैंने प्यार और रिस्पेक्ट में कहा था।
आज के बाद मुझे सिर्फ सीता कहकर बुलाना, अगर तूने माँ वाह कहकर बुलाया ना तो तेरी जान ले लूंगी।
अच्छा ठीक है। अरे सीता माँ, मतलब सीता, लगता है कि तुम भूल गई तुम्हारे लिए मैंने क्या क्या किया था उस दिन, तुमको याद भी नहीं
यार।
आज मैं बताऊंगा इस सीन का हीरो मैं हूँ, तू चुप कर यार।
अबे रुक जा।
अरे क्यों रुक जाऊं? वो समझती क्या अपने आप को? जो बोलूंगा उसे सुनना ही पड़ेगा। आज मैं बोल के रहूंगा।
चल बता, क्या किया था तूने?
याद है जब स्कूल की छुट्टियां थी?
अरे
सीता उठ।
अरे मैंने सीता की जान बचाई, मुझे स्विमिंग भी नहीं आती फिर भी जान बचाई।
मैंने तुम्हारी जान बचाई थी, भूल गई ना? एक तो मैंने जान बचाई, ऊपर से मुझे मार रही हो।
मुझे तो बचा लिया, पर मैंने जो फूल पकड़ा था उसका क्या?
फूल?
बड़ा आया मुझे बचाने वाला।
सॉरी सीता, मुझे दुकान में पता नहीं था कि तुम कौन हो।
अगर तुम्हें पता होता कि मैं थी तो परेशान नहीं करते क्या? तुम्हारी किस्मत अच्छी है भाई कि मैं कल ही जा रही हूँ, नहीं तो बेवकूफ कहीं का।
क्या सोच रही हैं? आज नाना जी होते तो कितना अच्छा होता, यही ना?
अगर नाना जी होते तो वो मुझसे भी ज्यादा दुखी होते।
क्या कह रही हैं नानी माँ? आपके बच्चे आ गए, उनके बच्चे भी आ गए, पूरे घर में चहल पहल है, आपको और क्या चाहिए?
जब तक तुम नहीं आए थे मैं बहुत दुखी रहती थी बेटा। सोचा करती थी कम से कम जायदाद हासिल करने के लिए तो तुम लोग 2-4 दिन मेरी आंखों के सामने रहोगे, लेकिन सबको कल ही जाना है। दीवारों पर लगा रंग अभी सूखा भी नहीं है।
नानी माँ, आप उन सबको रुकने के लिए क्यों नहीं कह देती?
तुम्हारे नाना जी ने सबसे कहा था कि हम मिलजुल कर रहेंगे, लेकिन फिर भी सब 20 साल पहले ही बिछड़ गए। अब मेरे कहने से यहाँ कौन रुकेगा बेटा? कोई नहीं रुकेगा, कोई नहीं रुकेगा।
मामा जी, इस जायदाद का बंटवारा तो हो जाएगा, क्यों ना 4-5 दिन यहीं रुक जाएं, नानी माँ को अच्छा लगेगा। रजिस्ट्रेशन 4 दिन में हो जाएगा।
सच में बेटा बकवास करता है। ये जायदाद मेरी, रजिस्ट्रेशन मेरी और घर भी मेरा, बीच में तू क्यों टांग अड़ा रहा है? तू और तेरा बाप एक जैसे हैं। ये पक्का बाप बेटे की मिली भगत है। ये हमारी जायदाद का बंटवारा होने ही नहीं देंगे।
एक दिन दुकान बंद रहती है ना तो लोग बाजू की दुकान में चले जाते हैं। अगर हम लोग इतने दिन दुकान बंद रखेंगे तो बाजू की दुकान की आदत पड़ जाएगी उन्हें। हम नहीं रुकेंगे, कल ही चले जाएंगे।
एक पैग लेना।
मैं नहीं पीता यार।
क्या नहीं पीता? तो आज से शुरू कर लेना। ये तेरी आंखों में आंसू क्यों है यार?
आज नानी माँ की आंखों में आंसू देखे, उसे देखकर मेरी भी आंखें भर आई। 20 साल से बेचारी नानी माँ हमारा इंतजार कर रही है। उनकी खुशी के लिए क्या ये लोग 20 दिन भी यहाँ नहीं रुक सकते?
20 दिन रुकना तो भगवान के बस में भी नहीं है। वैसे भी कल रजिस्ट्रेशन है, कल तक सब अपनी टिकट बुक करा ही लेंगे।
मुझे उन्हें रोकना होगा।
कैसे?
कुछ भी करके।
जो सोचना है जल्दी सोच, सब कल सुबह भागने वाले हैं।
ये कब बाहर आएगा यार?
टकला टाइम पर आ गया, तेरी किस्मत अच्छी है।
अभी ये किसका फोन आ गया? हेलो सुरेश बाबू। अरे ये पूरी दुनिया तो पैसों पे चलती है, तुम्हारी तकलीफ से मुझे क्या? मेरा कमीशन मुझे मिल जाना चाहिए, नहीं तो तेरा काम नहीं होगा।
कमीशन खाता है।
कमीशन में एक पैसा भी कम हुआ तो आज रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। फोन रख।
अरे चल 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 जल्दी कर, वो आ रहा है, आ रहा है।
Sir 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 lift दे दो ना सर, सर लिफ्ट दे दो sir please. Sir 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 मेरी माँ बहुत बीमार है, मुझे लिफ्ट चाहिए सर।
अरे क्या कर रहे हो?
सर
छोड़ो।
अरे
आज इसके लिए मैंने एक्सीडेंट भी कर दिया।
अरे बाप रे, मैं तो गया।
कमाल कर दिया।
अरे तूने जैसा बोला था मैंने वैसा
अरे कोई बचाओ
हाँ?
किया, पर एक बात बता, अगर इसके हाथ पैर टूट गए तो उससे हमें क्या फायदा होगा यार?
मुझे।
अगर ऑफिसर के हाथ पैर टूट जाते तो आज रजिस्ट्रेशन कैसे हो पाएगा?
हैं? कमाल का आइडिया दिया है, मान गए तेरे को गुरु, तू एक नंबर है।
अरे बाप रे, हाँ ये तो सही है, मेरी हड्डियां नहीं टूटी।
ये टकला तो ब्रेक डांस कर रहा है यार, लगता है हमारा प्लान तो फेल हो गया।
किसी ने मुझे गिरते हुए तो नहीं देखा ना? मेरी जाने मन वहां क्या कर रही है?
इसके हाथ का तो बैंड बज गया, किस्मत ने हमारा साथ दिया। गया टकला, चल।
चल चल निकलते हैं यहां से। क्या हुआ, रुक क्यों गया?
ये काव्या का घर है।
काव्या? अच्छा हमारी काव्या।
हाँ काव्या, ओ काव्या, देख मैं किसे लेकर आया हूँ।
अच्छा
अरे घूर क्या रही है, कुछ याद आया क्या? अरे बचपन में जो तुझे मैथ सिखाता था ना, वही है ये संतोष।
संतोष, बचपन की यादें सच में कितनी मीठी होती हैं ना।
हाँ, लेकिन बड़े होकर वही मिठास कड़वाहट बन जाती है।
तुम नानी माँ के बारे में सोच रहे हो?
उन्हीं के लिए तो वापस आया हूं।
हाँ रजिस्ट्रार जी।
हाँ बाबूराव जी, आप लोग निकल रहे हैं ना?
हाँ हाँ।
हाँ
अरे तेरे मामा
सब रेडी है?
हाँ रेडी है सब।
रजिस्ट्रार से क्या बात कर रहे हैं मैं बताऊं?
तुझे कैसे पता?
बुक रीडिंग में वीक था लेकिन लिप रीडिंग में नंबर 1 हूं।
अच्छा क्या बोल रहे हैं?
हाँ सर, मैं 4 दिनों तक ऑफिस नहीं आ सकता हूं, इसलिए रजिस्ट्रेशन टालना पड़ेगा। तेरे मामा किस लिए? ऐसे ठुमके वुमके मारते हुए मेरा हाथ ऑटो के नीचे आ गया और फिर मेरे हाथ का सड़ी हुई चपाती की तरह सड़ा सा एक सैंडविच बन गया। लेकिन सर देखिए, आज रजिस्ट्रेशन होना मेरे लिए बहुत जरूरी है। अब ऑफिसर सर, 4 दिनों तक तो मैं ऑफिस किसी भी हालत में नहीं आ पाऊंगा। सर रजिस्ट्रेशन कैसे भी करवा दीजिए प्लीज सर। अब देखना तेरे मामा का दिमाग का पारा कैसे चढ़ेगा और मामा पारा पे चढ़ के कैसे चिल्लाएंगे, तू देखना।
हॉस्पिटल से मैं डायरेक्ट ऑफिस आ गया हूँ।
आप ऑफिस पहुंच भी गए? हम लोग आधे घंटे में वहां पहुंच जाते।
आप लोग जल्दी आ जाइए, मुझे घर भी जाना है।
हाँ बस आ ही रहे।
सुनिए जी, कॉफी लीजिए।
अरे कॉपी गई तेल लेने, वहां पर रजिस्टर हमारा इंतजार कर रहे हैं। सब लोगों को ताबड़तोड़ निकलने को बोलो।
गधा कहीं का, चल यहां से।
ये कैसे हो गया? ये टकलू आ गया।
लेकिन वो यहां पहुंचा कैसे?
ये टकलू तो लेफ्टी है यार, पहले पता होता तो दूसरा हाथ भी तोड़ देता।
अब चल यहां से।
यार अच्छा खासा उसका दायां हाथ टूट गया था, लेकिन बाएं हाथ ने हमको धोखा दे दिया यार। अब हम कुछ नहीं कर सकते, रजिस्ट्रेशन तो आज हो ही जाएगा। घर वाले तेरी बात सुने बिना चले जाएंगे। तुझे इस तरह दुखी देखता हूं तो मेरा मन और खराब होता है, इसलिए मैं जा रहा हूं यार, टाइम ही खराब है अपना।
हरी अप सैंड्रा, वहीं से एयरपोर्ट जाना है। रजिस्ट्रेशन के बाद मेरी एक इंपॉर्टेंट मीटिंग भी है, उसके बाद फ्लाइट पकड़नी है।
Is it?
बेटा कम से कम खाना खाकर जाते।
इतना टाइम नहीं है माँ, रास्ते में कुछ खा लेंगे। अपना ख्याल रखना, बाय।
Bye aunty.
सुनो, पेस्ट, ब्रश, टॉवेल सब रख लिया ना?
हाँ? हाँ रख लिया माँ।
सुनिए जी, रास्ते में खाने के लिए सब बराबर तो लिया ना?
सब पैक कर लिया है।
ठीक है, सब संभाल कर रखना। चलिए।
इसको तो कभी शांति ही नहीं है।
अम्मा, अम्मा, अम्मा।
आती हूँ डैडी। हाँ डैडी।
अरे अम्मा, सब सामान रख लिया ना, कुछ भूली तो नहीं?
नहीं डैडी।
बेटा शांति।
जी माँ जी।
तुम्हारे पति को ये लड्डू बहुत पसंद है, लेकर जाओ।
कोई जरूरत नहीं है? जब इस घर में मेरी कुछ इज्जत नहीं तो सामान भी नहीं चाहिए। आपका दिल बेशक बड़ा होगा, लेकिन मुझे उस दिल में वापस मत डालना। चलो सब लोग जल्दी, सब दिखावा है।
बच्चे कहाँ हैं?
वो तो कब से कार में वेट कर रहे हैं।
अरे माँ, रजिस्ट्रेशन होने के बाद तुम वापस अकेले कैसे आओगी?
फिक्र मत करो बेटा, मैं वापस आ जाऊंगी।
ठीक है, चलो आओ।
फिर मिलते हैं माँ जी।
सब रेडी है ना?
हाँ सर, तैयार है।
सब
कुछ तैयार है सर।
ये ले, इधर साइन कर।
इधर? ठीक है।
क्या सेठ जी, मेरे खेत रजिस्टर करवा रहे हैं?
हाँ कर रहा हूँ तो।
<laughs> शाबाश। मेरी बात ध्यान से सुनिए, ये सिग्नेचर विग्नेचर छोड़ के पहले मेरा हिस्सा मुझे दीजिए, फिर जो करना है कीजिए।
सूर्यराव, तेरा हिस्सा?
हाँ वही तो कह रहा हूँ माँ जी, पहले मेरा हिस्सा दीजिए।
20 साल से उन खेतों में खेती कर रहा हूं मैं, और इतने साल जो खेती करता है वो जमीन उसी की हो जाती है। ऐसा नियम है इस गांव का। वैसे कानून भी यही बोलता है, और मुझसे ज्यादा तो आप लोग जानते होंगे।
देख लिया ना तुम लोगों ने नौकरों को सर पर चढ़ाने का नतीजा। तुझे क्या चाहिए रे?
मेरा खेत चाहिए।
तेरा खेत? जमीन हमारी, जायदाद हमारी, रजिस्ट्रेशन हम करा रहे हैं, बीच में तुझे क्या चाहिए?
खामोश। जमीन बेशक तुम्हारी थी, लेकिन मेहनत तो मैंने की ना।
ये कहाँ से टपक आया?
हाँ, खेत आप लोग बांट लेंगे तो मेरा क्या होगा?
क्या मतलब है, हम हमारी सारी जायदाद तुमको दे दे? वाह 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 वाह।
दीदी आप रुकिए, बताओ कितने पैसे चाहिए? अभी देता हूँ।
उसे मत निकालो, उसे अपनी जेब में ही रहने दो। चंद पैसों से निपटने वाला मामला नहीं है ये।
ये कुछ ज्यादा ही नहीं बोल रहा है।
अरे बाबू राव जी, टाइम हो चुका है, मुझे घर भी जाना है।
हाँ? अरे सर बस 2 मिनट,
देखिए ये रजिस्ट्रेशन हुई तो मैं पंचायत बैठाऊंगा। सुनिए, आप लोग ये मामला बाहर से ही निपटा कर आइए।
हाँ सर अभी आ रहे हैं, बस 2 मिनट।
अरे भैया इसे जल्दी निपटाइए, पहले ही बहुत लेट हो रहा है।
कितनी जमीन चाहिए तेरे को?
यहाँ फैसला किया तो कुछ नहीं मिलने वाला है मुझे, चलकर पंचायत में फैसला होगा।
अब क्या करें भैया?
अब जो करेगी पंचायत करेगी।
What nonsense.
घर चलकर बात करते हैं।
<laughs>
हमारे मुंह में निवाला जाने ही वाला था कि उसने आकर निवाला छीन लिया, सब गड़बड़ कर दी। आज जाके उसकी नीयत समझ में आई, हमारा रजिस्ट्रेशन भी रुकवा दिया।
तो चुप रहे भैया, मुझे कल शहर पहुंचना ही है।
अभी जाना वाना कुछ नहीं, पंचायत जाने की तैयारी करो। कोई भी घर नहीं जाएगा, बेशक एक दिन लग जाए या 10, मैं बोलूंगा तभी जाएंगे।
Oh my God, 10 दिन लग सकते हैं? इतना टाइम नहीं है भैया।
जिसको जायदाद चाहिए वो रुके, जिसको जरूरत नहीं वो चला जाए।
ऐसे कैसे चले जाएंगे? अभी आए तो निपटा कर ही जाएंगे ना।
और मेरा क्या है, मैं तो रहूंगा ही, प्रॉब्लम तुम्हारी है। अगर जायदाद चाहिए तो थोड़े दिन रुकना पड़ेगा, वरना चले जाओ।
सूर्य राव ऐसा करेगा मैंने कभी सोचा नहीं था।
अरे क्यों नहीं करेगा? <laughs> दूध वाला तबेले में रहना चाहिए और नौकर घर के बाहर। जूते अगर उठाकर सर पर रख दिए ना तो ऐसा ही होने वाला है, रोना ही पड़ेगा।
No cheers.
अबे यहाँ कैसे पी रहा है तू? कितनी बदबू आ रही है।
पीते टाइम जुबान का इस्तेमाल होता है, नाक का नहीं।
कोई भी बदबू बर्दाश्त कर सकता हूँ लेकिन गोबर की नहीं।
अरे तू वो सब छोड़ना, आज तुझे पार्टी करनी चाहिए। आज किस्मत ने तेरा कितना बढ़िया साथ दिया।
मैंने ही सब करवाया।
अब क्या बोला तू?
सही सुना तूने।
इन सबको तूने यहाँ पर रोक लिया, लेकिन कैसे?
तेरे साथ रजिस्ट्रेशन ऑफिस से निकलने के बाद मैं सोच में पड़ गया। तभी मुझे सूर्या काका की याद आई। काका
अंदर आ जाओ बेटा, मुझसे कुछ काम है क्या?
काका आपको मेरी मदद करनी होगी।
बोलो बेटा।
इतने सालों तक सब दूर चले गए थे, जायदाद का नाम सुनते ही सब एक साथ आ गए।
<laughs>
सबके आने से नानी बहुत खुश थी, पर रजिस्ट्रेशन होते ही सब चले जाएंगे।
हमें कुछ भी करके इन्हें रोकना चाहिए।
यहाँ आजकल के बच्चे अपने माँ बाप को वृद्धाश्रम भेज रहे हैं, वहाँ तुम अपनी नानी की खुशी के लिए इतना कुछ सोच रहे हो। मुझे बहुत खुशी हो रही है बेटा। बताओ मैं तुम्हारी क्या मदद करूँ, बताओ।
आप 20 साल से हमारी खेती संभाल रहे हैं ना, खेतों पर आपका भी हक होना चाहिए। आप रजिस्ट्रेशन रुकवा दीजिए।
ठीक है बेटा।
आइडिया अच्छा था। दूसरों की खुशी में अपनी खुशी ढूंढने वाले को मूर्ख कहते हैं, और तू भी वही है। नानी के लिए इन लोगों को कुछ दिन यहाँ पे और रोकना बहुत मुश्किल है, तू ये जानता है ना।
ब्रेड चपाती होती है, उसके ऊपर टमाटर होते हैं, छोटे छोटे चिकन के टुकड़े होते हैं।
अच्छा, आपको परोठे चाहिए?
पराठे? जाओ यहाँ से, दिमाग खराब करके रखती है।
क्या बात है मामा?
अरे संतोष, तेरी मामी को पिज्जा बर्गर खाने की आदत है, ठेपला खाखरा नहीं खा सकती। क्या करूँ कुछ समझ में नहीं आ रहा।
क्या बड़ी बात है, पिज्जा अभी आ जाएगा।
आ सकता है पिज्जा? वाह, कैसे भी मंगवा दे यार।
ठीक है, done.
Thanks Santosh.
Hello, pizza order करना था।
हाँ बोलिए सर, कौन सा पिज्जा चाहिए?
एक लार्ज चीज पिज्जा भिजवा दीजिए।
एड्रेस बोलिए सर।
आ जाए, जल्दी दे। कितना हुआ?
340 सर, ऑनलाइन।
अच्छा ऑनलाइन है?
हाँ सर।
ये ले। Thank you boss.
Welcome sir.
Video अच्छा है ना? ए, रुक, मेरा फोन दे। देना।
अरे अरे क्या बदमाशी कर रहे हो?
तुम मेरा फोन दे।
अरे अरे छोड़ो उसे, बच्ची है वो, कान में बाली है, उसे दर्द होगा।
नानी माँ, इसका तो अभी तक कान भी नहीं छिदा है।
हाँ, ये क्या बहू, अभी तक इसके कान नहीं छिदवाए?
आपका बेटा कितना बिजी रहता है माँ, कितनी बार बोल चुकी हूँ उन्हें।
कोई बात नहीं, मैं यहाँ करवा दूंगी।
क्या बात है नानी माँ, सबसे छोटी बहन का घर में सबसे पहला फंक्शन, बहुत एंजॉय करेंगे।
हाँ करेंगे।
क्यों दादी माँ, किसी ब्यूटी पार्लर या ज्वेलरी शॉप में जाकर गन शॉट से छेद करवा लो, उसमें क्या बड़ी बात है।
ऐसे छोटे छोटे कार्यक्रम करने से घर में बड़ी खुशियाँ आती हैं, लेकिन आजकल सब लोग इतने बिजी रहते हैं कि ऐसे मौके आने से रह जाते हैं।
कुछ बेकार लोगों की वजह से सबका नाम खराब हो रहा है, जैसे कि ये।
जब ये पैदा हुआ था पूरे गांव वालों को बुलाकर खाना खिलाया था। इस बार भी ऐसा ही करेंगे, पंडित जी को बुलाएंगे।
नानी माँ, मुझे एक डाउट है, सीता के कानों में छेद सुनार से करवाया था या लोहार से?
कैसी बातें कर रहा है बेटा?
जाकर अपनी दुकान संभाल, गो टू हेल।
ओके ठीक है नानी माँ, फंक्शन धूमधाम से करेंगे और जो कपड़े चाहिए वो कल खरीदेंगे।
ठीक है ठीक है।
तू खुश है ना? बोलना।
Thank you भैया।
सुनिए जी, मुहूर्त हो गया है, जल्दी आइए ना।
तुम जाओ, मैं आता हूँ।
आप फंक्शन में आ जाते तो बहुत अच्छा लगता मामा जी।
अपने सारे बिजनेस को साइड में रखकर मैं यहाँ आया हूँ। मेरा कितना नुकसान हो रहा है, तुझे फंक्शन की पड़ी है। आया बड़ा फंक्शन में आना है, फंक्शन में आना है।
हेलो हेलो, हाँ किशोर।
सर। हाँ बोलिए सर।
यहाँ पर रजिस्ट्रेशन में थोड़ा लेट हो रहा है।
सर
हमारा टारगेट पूरा हुआ कि नहीं?
मामा जी।
हाँ सर, बस होने वाला है, एक सप्ताह और जाएगा सर।
हाँ। अरे ऐसे कैसे चलेगा, बॉस को क्या जवाब देंगे हम?
मामा जी एक मिनट,
हे, फोन अपने पास रखना, मैं भी फोन करता हूँ।
हाँ ठीक है सर।
जरा आराम से संभल के।
क्या है?
आपकी बेटी का फंक्शन आपके बिना ही हो गया। बेटी के सामने उसके पिता रहे तो अलग ही खुशी होती है। आपके टी शर्ट पे जो मुस्कान है, काश आपके चेहरे पर होती मामा जी।
एकदम असली सोना है, पूरे 24 कैरेट का, आप फिक्र मत कीजिए।
भगवान का शुक्र है, अब मैं आराम से सो सकती हूँ। मुझे लगा था कि ये नकली सोना है, इसलिए आपके पास आ गई थी दिखाने के लिए।
<laughs>
<laughs> मुझे पता है कि आप पैसे नहीं लेंगे। ओके चलती हूँ।
नानी माँ मैं देखता हूँ।
हाँ बेटा।
सीतामा लक्ष्मी जी, आपकी छोटी बेटी सोने की चूड़ियों के साथ मेरे पास आई थी। <laughs> वो ये जानना चाहती थी कि ये असली है या नकली। हेलो सीतामा लक्ष्मी जी, सीतामा लक्ष्मी जी।
हाँ? नहीं मैं संतोष बोल रहा हूँ, नानी माँ को बता दूंगा।
ठीक है बेटा।
कौन था?
पंडित जी थे।
क्या कह रहे थे?
सुबह का फंक्शन अच्छा हुआ, यही बताने के लिए फोन किया था।
ओह अच्छी बात है। अरे भगवान, बच गई। अगर गिर जाती तो बहुत इसी हाथ में आ जाती थी। <laughs> चलो ये चूड़ियां तो प्योर सोने की है, पहले पता होता तो और मांग लेती।
और इतनी मेहनत से पैसा कमा कर अक्षय तृतीया पर नेकलेस बनाया था, वो भी गुम गया है। भगवान, ओ मैं क्या करूं?
क्या हुआ बेटी?
अरे आपके बेकार घर में मेरा नेकलेस गुम गया।
सारे नौकर खेत में गए हैं, शाम को आएंगे तो उनसे कहूंगी ढूंढ देंगे।
हाँ, जब तक सारे नौकर नहीं आ जाते तब तक मैं इधर बैठकर पहरा दूं। कितनी बदबू आ रही है यहाँ पर।
नेकलेस कहीं नहीं जाएगा मौसी।
हाँ, अगर किसी के हाथ में लगा तो मुझे वापस मिलेगा क्या? अगर तुम्हारा सोना खोता तो तुम्हें पता चलता।
वैसे यहाँ गिरा कैसे?
वो रात को ना मैं रात को नींद नहीं आ रही थी तो ठंडी हवा खाने के लिए मैं टहलने के लिए निकली थी, तभी उस गोबर में गिर गया होगा।
हाँ?
मेरा नेकलेस मुझे दिला दो भगवान। बड़ी मेहनत से कमाए थे पैसे, मेरा सोना चला गया गोबर में। पता नहीं किसे मिलेगा वो नेकलेस, वापस भी करेगा कि नहीं करेगा। मेरा नेकलेस अब किधर से लाऊंगी?
तुझे कैसे फंसाऊं यही सोच रही थी मैं, अब तू फंसेगा। बुआ, यहाँ अच्छे से ढूंढा क्या?
और एक गोबर में गिरा था उधर, तो इधर ढूंढने से कैसे मिलेगा? बेवकूफ लड़की।
अरे मैं भी तो यही बोल रही हूँ बुआ, किसी को गोबर में जाकर ढूंढना पड़ेगा ना।
हाँ। संतोष, जरा गोबर में जाके ढूंढना मेरा नेकलेस।
मौसी वो बदबू।
शहर में पढ़े लिखे लड़के को ऐसे काम कह रही हो?
तुम्हारे घर में आके खो गया मेरा नेकलेस। पनौती घर है तुम्हारा एकदम। अगर ये बंटवारा पहले ही हो जाता ना तो मैं इस घर में कदम भी नहीं रखती। हाँ।
मौसी आप रोइए मत, मैं ढूंढता हूँ।
अब पता चलेगा मुझसे पंगा लेने का नतीजा।
बेटा मिला क्या?
नहीं मौसी, नहीं मिला।
अब तो मेरे बदले की भावना और बढ़ गई है। बुआ, ऐसे लातों से ढूंढने से कैसे मिलेगा? उनको बोलो हाथों से ढूंढे।
संतोष, ऐसे खड़े रहने से थोड़ी मिलेगा, जरा अपने हाथों से ढूंढो।
कुछ भी बर्दाश्त कर सकता हूँ लेकिन गोबर की बदबू बर्दाश्त नहीं होती।
सुनो, जब तक नेकलेस नहीं मिल जाता ढूंढते रहना, बाहर मत आना।
एंटरटेनमेंट के साथ बोनस भी मिल गया।
इन लोगों को शर्म भी नहीं आती।
वो मिल जाएगा।
काश मिल जाए।
नानी माँ, ये लोग नहीं सुधरने वाले।
नहीं मिला मौसी।
नहीं मिला? मेरा टाइम ही खराब चल रहा है। पता नहीं सुबह सुबह उठ के किसका मुंह देखा था।
पहले तो जाकर नहा ले। शक्ति, बाबू के लिए जरा पानी गर्म कर दे।
क्या यार, नानी के लिए कुछ भी करेगा क्या?
हाँ करूंगा। हम सब अपने भगवान के लिए व्रत रखते हैं, उपवास रखते हैं, उससे प्रॉब्लम होती है नहीं ना? नानी माँ मेरे लिए भगवान जैसी हैं, उनकी खुशी के लिए कुछ भी।
मेरे होते हुए भी नानी माँ अगर दुखी हैं तो मेरा यहाँ होना वेस्ट है यार।
तू वेस्ट नहीं यार, बेस्ट है।
सुनो, मेरे हिस्से में 20 एकड़ जमीन आएगी जिसे मैं बेचकर जाना चाहता हूँ। उसके लिए कोई अच्छी पार्टी हो तो बताओ, आपको मैं अच्छा कमीशन दूंगा।
<laughs> वो तो ठीक है बाबू, पर वो जमीन कुछ लफड़े में है ऐसा मैंने सुना है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, 2-4 दिन में सब सेटल हो जाएगा। मेरा बड़ा भाई इसी काम में लगा हुआ है।
ओहो, ऐसी बात है तो मैं जल्द ही एक पार्टी ढूंढ कर ले आता हूँ। <laughs>
जी ठीक है।
ये पप्पू कहाँ रह गया यार?
नेकलेस के बिना गला अच्छा नहीं लगता। अरे संतोष, तू भी चल।
कहाँ जा रही हो मौसी?
तेरे बड़े मामा ने ना सीक्रेट मीटिंग रखी है, वहाँ पर मुखिया जी सूर्यराव को बुलाकर खुद समझाने वाले हैं। अगर आज की मीटिंग अच्छी रही ना तो रजिस्ट्रेशन कल ही हो जाएगा और सब अपने अपने घर चले जाएंगे।
सीक्रेट मीटिंग अरेंज की है? ओह my God, अब मैं क्या करूं?
ए संतोष, तू टेंशन मत ले, तेरे बड़े मामा ना सब कुछ संभालेंगे, तू चल।
नहीं वो बात नहीं है मौसी।
अरे मैंने कहा ना टेंशन मत ले, वो तो तेरे बड़े मामा ने सब संभाल लिया होगा।
वो जो सूर्यराव पंचायत तक जाने की बात कर रहा है ना, वहाँ जाने से पहले अगर इधर ही ये सारा मैटर सेटल हो जाएगा ना तो अच्छा होगा।
हाँ।
इसलिए हम सब आपका मशवरा चाहते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल, सीताराम जी की फैमिली को पंचायत में बुला के हम भी उनका अपमान नहीं करना चाहते हैं।
<laughs>
कितने दिनों से दुकान भी बंद पड़ी है।
मेरी छोटी बहन।
नमस्ते।
नमस्ते, बैठिए। अभी सूर्य नारायण के पास जाके उनसे बात कर लेते हैं।
जी।
सूर्य नारायण को बुला के लाओ, कहना मैंने बुलाया है।
अच्छी बात है।
अगर सूर्या काका आ जाएंगे तो।
वो क्या है कि सूर्य नारायण सीधा साधा इंसान है, अगर आप लोग उसके सारे खेत लेके बेच देंगे तो उसकी रोजी रोटी का क्या होगा, यही सोच रहा है।
देखो, सूर्या राव को थोड़ा बहुत दे दो, सब सेटल हो जाएगा।
मैंने उसे पैसे देने की कोशिश भी की थी, उसने नहीं लिए। That guy is really crazy.
देखिए, कोई भी बात बोलने के लिए सही माहौल, वक्त और जगह की जरूरत होती है।
बिल्कुल।
आप लोग फिक्र मत करिए, अभी बुलाते हैं उसे। मेरी बात वो कभी नहीं टालता है।
सो तो है।
अगर वो आ गए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। बाप रे, एक आइडिया है। मौसी जी, आपको समझ में आया क्या?
मुझे लगता है सूर्या राव इनकी बात जरूर सुनेगा।
मौसी इतना सोना पहना है लेकिन दिमाग पीतल जैसा है।
अरे तू बोलना क्या चाहता है, बोलना।
अरे जरा सोचिए ना, सूर्या काका के गांव के लोग हैं। अब समझ में आया? मुझे तो पूरा यकीन है ये सूर्या राव के साथ मिले हुए हैं। मुझे तो लगता है कि ये सब के सब मिलके सूर्या राव को 5 हिस्सों में से एक हिस्सा दे देंगे।
ऐसा क्या?
हाँ।
आप लोग चाहते क्या है?
अरे क्या कर रही है?
आपके हिसाब से सूर्य राव को कितना हिस्सा मिलना चाहिए?
अब देखो बेटी, जितना उचित समझो उतना।
इतना उतना क्या, अगर उसके साथ बाहर सेटलमेंट कर लेते तो? आप लोगों की जरूरत क्या है?
आग तो लग चुकी है।
और कुछ देना ही क्या है? मुफ्त में खेती करता है क्या? खेती करने के पूरे पैसे लेता है ना? आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे हमारा कोई उधार बाकी हो।
अरे बाबूराव जी, हम आपके तरफ से बोल रहे हैं और ये उल्टा।
अरे बहन तो चुपचाप बेसी जाने, बेसी जा तू।
भाई तभी तो चुप रहो, बात हमसे कर रहे हैं और हिस्सा उसको देना है। हाँ?
आज के लिए इतना काफी है।
तुम लोगों का नाटक कौन नहीं जानता, जरा बोलो तो।
चुप है।
क्या बोल रही है? हम लोग नाटक कर रहे हैं, कुछ भी बोल रही हैं। बहुत हुआ।
देखिए, उसको कुछ नहीं पता, वो नादान है।
बाबूराव जी, हम लोग सुन रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि कुछ भी बोलती जाएंगी। एक तो आपकी मदद कर रहे हैं और आप लोग हैं कि सूर्यराव को नहीं बुलाना है, वापस आ जा।
देखिए,
अच्छी बात है।
मैंने कहा ना कि तू वापस आ जा।
सही।
देखिए बाबूराव जी, अब मामला पंचायत में ही हल होगा, आप लोग जाइए।
मेरी बात तो देखिए मेरी बात तो सुनिए आप।
जाइए जाइए, जो कुछ भी होगा पंचायत में होगा।
बच गए।
सरपंच जी, सरपंच जी। ये तो नाराज हो गए।
अब क्या करें भैया?
एक हफ्ते से सारा काम साइड में रख के पंचायत के मुखिया के हाथ पांव जोड़कर आज की मीटिंग मैंने सेट की थी, लेकिन बिना मतलब के यहाँ कर तुमने सब वाट लगा दी। क्या बकबक कर रही थी तू? सबके ऊपर पति की तरह चिल्लाएगी क्या? चार लोगों के बीच में कैसे बात करते हैं, घर पर कैसे बात करते हैं, इन दोनों में अंतर क्या है, किसी ने सिखाया नहीं तेरे को? छी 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 छी।
चलो,
सही बात बोलने वाले बड़ी बरस पड़े।
Thank you मौसी। मामी, your pizza.
Thank you Santosh.
You welcome.
ये क्या अमेरिका है बेटा, जैसा उसका यहाँ पर कोई है ही नहीं, वैसे वहां जाकर शादी कर ली। सबकी शादी मैंने अपने हाथों से करवाई, पर इनकी शादी मैं देख भी नहीं पाई। ये दोनों शादी के जोड़े में कितने अच्छे लगते होंगे। उस सूर्य राव ने रजिस्ट्रेशन ऑफिस में अच्छा किया या बुरा मुझे नहीं मालूम, लेकिन उसकी वजह से ही आज तुम सब मेरे पास हो।
अब नानी माँ बहुत खुश है काका, इस सब के लिए thanks, आपने अच्छा साथ दिया।
अरे रहने दो बेटा, तुम्हारे नाना नानी ने मेरे परिवार के लिए जो कुछ भी किया है ना, मैंने जो किया वो उसके सामने कुछ भी नहीं है। लेकिन बेटा, 20 साल से तुम्हारी नानी एक अनाथ की तरह जिंदगी जी रही थी। लोग आकर उनका हाल चाल तो पूछते थे, लेकिन दर्द बांटने वाला कोई नहीं था। और फिर आखिर तुम आ गए। तुम्हारे आने से जो उन्हें खुशी मिली वो कोई नहीं दे सकता।
पापा सही ही कह रहे थे इसके बारे में, जैसा बाप वैसा बेटा।
मुट्ठी बंद करने में ही असली ताकत है। <laughs>
अब तुम गए काम से भैया। Your game is over.
रुको, वहीं रुक जा। अगर तूने इस घर में कदम रखा तो हम सब गांव छोड़कर चले जाएंगे। सबको बेवकूफ बनाकर रखा है तूने। हम लोग सारा काम छोड़कर रजिस्ट्रेशन ऑफिस के चक्कर काट रहे हैं और इधर सूर्य राव के साथ मिलकर तू खेल खेल रहा है। अब इस तरह सिर झुकाकर क्यों खड़ा है? सिर उठाकर बात कर। इधर देख बेशरम।
आप गलत समझ रहे हैं मामा जी।
हाँ, सही कहा भांजे, मैं गलत हूं। अरे आम के पेड़ पर आम ही उगेगा, सेब कभी नहीं फलेगा। तू और तेरा बाप बिल्कुल एक जैसे हो। तू अपने बाप की छाया में पला बड़ा है ना, और मैं कैसा इंसान हूं तुझे पता है? मेरे बाप ने कहा था कि मेरी जायदाद को हाथ मत लगाना, तो मैंने अपने बाप की अस्थियों को भी हाथ नहीं लगाया। तू यहां से इतनी दूर चला जा कि वापस आने का ख्याल भी ना आए। दफा हो जा।
ये क्या हो गया? भगवान जब एक दरवाजा बंद कर देता है तो कोई ना कोई दूसरा दरवाजा खोल देता है, पर इस वक्त मुझे वो दरवाजा नजर नहीं आ रहा है। होने को कोई नहीं टाल सकता, मुझे सच बताना ही होगा। मामा जी एक मिनट। मानता हूं मामा जी, मैं सूर्य राव से मिला, मैंने गलती की, उनसे मदद मांगी, गलती की।
हो गया, अब बात करने का कोई फायदा नहीं। तू निकल जा यहां से,
अब जाकर इसकी पिक्चर खत्म हुई है।
निकल जा बोला ना।
भैया, हर चीज जो अच्छी दिखती है जरूरी नहीं है कि वो अच्छी ही हो। हम अपने तरीके से सोच रहे हैं, उसकी बात भी तो सुनिए। हो सकता है ये कॉम्प्रोमाइज करने गया हो। भैया, वो भी तो जायदाद के लिए ही आया है ना।
वाह, आखिर ऊपर वाले ने दरवाजा खोल ही दिया। बेंगलुरु वाले मामा जी सही कह रहे हैं, मैं सूर्य राव के साथ कॉम्प्रो करने गया था। तुम्हारा दिमाग में तो कहीं बीजू छे।
मैं बात फाइनल करने वाला था कि सीता ने आके सब बिगाड़ दिया। मैं उनसे कह रहा था मामा जी बहुत बिजी हैं, उन्हें वापस जाना है।
मामा जी क्यों? मेरे को कुछ काम धंधा नहीं है क्या?
इसका तो फिर से चालू हो गया।
अरे बताया मौसी जी, मैंने बोला मौसी जी की कितनी बड़ी दुकान है मुंबई में, लेकिन फिर ये बीच में आ गई।
अगर ये बात है तो इतना डर क्यों गए थे?
मैं मामा जी से डरता हूँ ना, वो कभी आंखों में आंख डाल के बात नहीं करते। फर्स्ट टाइम मुझ पे इतना भड़क गए हैं, मुझे तो डर लग रहा था कहीं वो मुझे खा ना जाए।
ये सब बकवास छोड़ो, ये बताओ सूर्यराव से क्या बात हुई?
यही कि हमारी जायदाद है, तू बीच में मत आ, नाना जी ने तुझे जिंदगी भर खिलाया है।
फिर उसने क्या बोला?
वो कह रहा था उसने इस जमीन पर जिंदगी भर मेहनत की है, हम सब इस जमीन में पले बड़े हैं, वो इसे कैसे छोड़ सकता है?
वो मुझसे नहीं माना तो तेरे समझाने से क्या होगा? खाक, तू कौन सी खेत की मूली है?
मैं भी सोच रहा था कि आपसे बेटर इस मैटर को कोई नहीं संभाल सकता।
चलो भैया।
Thank you भगवान, क्या आइडिया दिया है।
ना कुछ ठीक से देखती है ना सुनती है, जल्दबाजी में कुछ भी बोल देती है।
तुझे जब भी देखता हूँ तेरे पिताजी नजर आते हैं। तूने जो बोला मैंने मान लिया, लेकिन अगर तूने कुछ गड़बड़ किया ना तो लफड़ा हो जाएगा।
जैसी करनी वैसी भरनी।
वहां पर मैंने जो देखा और यहाँ पर इसने जो बोला कुछ मेल नहीं हो रहा है। कहीं इसने सबसे बचने के लिए झूठ तो नहीं बोल दिया ना? नजर रखनी पड़ेगी इस पर। अरे क्या राइट है क्या रॉन्ग है, मेरी तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। हे माता, तू ही बता।
सही है, तेरा भाई सही है और तू गलत।
तू क्या बोल रही है?
क्या हुआ काव्या?
संतोष, सीता और वो पप्पू दोनों डूबने वाले हैं।
अरे क्या देख रही है? इसका पेट दबा के पानी निकाल।
हाँ? अरे संतोष, तू कहाँ जा रहा है?
सीता को पता चला मैंने उसे बचाया तो वापस कूद जाएगी।
तो फिर किसने बचाया बोलूं? समझ गई। <laughs>
तुम बचपन से ही संतोष से बहुत नफरत करती थी, लेकिन संतोष बिल्कुल बड़े भाई की तरह ध्यान रखता था।
बिल्कुल सच कह रही है, उसे सबकी बहुत फिक्र रहती थी।
यस, सच ही तो बोल रही हूँ। अभी भी वो यही चाहता है कि सब लोग नानी माँ के पास एक साथ मिलकर रहें। अपनी नानी माँ की खुशी के लिए वो कुछ भी कर सकता है। सीता, संतोष को गलत समझना सबसे बड़ी गलती होगी।
मोटा भाई, तुम गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो ना?
जी साहब।
तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय मर जाता है तो पैसा मिलता है ना?
मिलता है साहब।
बहुत सरस। अरे खड़े खड़े देख क्या रहे हो, इसको खत्म कर दो।
सर शूट कर दूं क्या?
गांडा, तुझमें कॉमन सेंस नहीं है क्या? अरे गोली चलने की आवाज से मेरा नाजुक दिल बैठ जाएगा। बाईपास हुआ है, याद है ना? चाकू से धीरे धीरे काट इसको।
नहीं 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 सर, ऐसा मत करो सर। नहीं सर, एक हफ्ते का टाइम दे दो, सारे पैसे लाकर आपको दे दूंगा साहब।
अरे ये सब तो तुम पिछले 10 दिन से बोल रहे हो। पैसा मांगते वक्त भीख मांग रहे थे और अब मुझे तुमसे भीख मांगनी पड़ रही है। जो मोटा भाई, मैं सिंपल आदमी हूं, मेरे को विलन मत बना। अगली बार केश के साथ मिलना, नहीं तो तुझे गायब करवा दूंगा।
Thank you, thank you
शोर मचाना मत, बाईपास हुआ है।
sir, sir, thank you.
बेनामी जायदाद किसी के नाम लिख सकते हैं, वैसे अपनी बीमारी किसी और के नाम लिखने का सेटिंग नहीं है। पधारो बेनामी साले साहब, कैसे आना हुआ?
आपकी तबीयत कैसी है जीजा जी?
अरे तेरे जैसा साला हो तो तबीयत कैसी होगी? अब जल्दी बता, मेरे काले धन को ठिकाने लगाया क्या नहीं?
जीजा जी वो क्या है ना, वो ना जो आपने मुझे रियल एस्टेट के लिए 10 करोड़ दिए थे ना, वो डूब गए जीजा जी।
हाँ, थोड़ा रिलैक्स हुआ तो बेनामी साले ने सुनामी ला दी मेरे दिल की धड़कनों में।
मैंने ना एक आदमी पे भरोसा करके उसको सारे पैसे दे दिए।
पैसा था, ढोकला फाफड़ा नहीं क्या दे दिया? अरे गांडा, कोई लाख 2 लाख नहीं है कि देख करके भूल जाऊं, 10 करोड़ है।
मैंने सब कुछ करके देख लिया जीजा जी, लेकिन वो कहता है कि वापस नहीं दूंगा। जो उखाड़ना है वो उखाड़ लो। 2-3 बार आपको बताने के लिए आया तो आप ऑपरेशन के लिए हैदराबाद गए हुए थे।
उसका नाम क्या है बेनामी साले साहब?
पीके बाबू राव।
और वो करता क्या है?
वो एक कॉन्ट्रैक्टर है जी।
अब ये भी बता दे वो रहता किधर है?
रहता तो इधर पास में ही है, लेकिन किसी जरूरी काम से गुजरात के गांव में गया हुआ है अभी।
अच्छा।
हे सत्यनारायण स्वामी जी, मैंने आपके पास आने की मन्नत मांगी थी। मैं चाहती थी अपने पूरे परिवार के साथ आपके पास आऊं, लेकिन मुझे नहीं लगता मैं ऐसा कर पाऊंगी। मैं आपसे माफी चाहती हूँ स्वामी। स्वामी, इन सारे फूलों को मेरे बच्चे समझकर उन्हें आशीर्वाद देना। ड्रेस को छोड़, नेकलेस को देख कैसा चमक रहा है ना।
हाय मौसा जी, हाय मौसी जी।
नमस्ते मौसा जी।
नमस्ते। मौसी जी, आपने सुना क्या?
क्या?
सत्यनारायण मंदिर की गली में गोल्ड कोटेड ज्वेलरी की सेल लगी है।
हाँ, ये गोल्ड कोटेड क्या होता है?
क्या मौसी, गोल्ड कोटेड मतलब रियल गोल्ड जैसा दिखता है।
दोनों में अंतर होता है क्या?
तू रुक जा, मैं बताता हूँ।
वो क्या है ना,
सुनिए, गोल्ड खरीदने जाएंगे तो पूरे पैसे खाली हो जाएंगे। गोल्ड कोटेड लेंगे तो 10 गुना सस्ता पड़ेगा। ये फायदा है गोल्ड कोटेड का, और बिल्कुल रियल गोल्ड लगेगा।
ओ,
इससे ज्यादा बोलूंगा तो अपना प्लान चौपट हो जाएगा यार।
कौन सा प्लान है?
ये कहना चाहता है कि प्लान यह है कि सुबह निकलेंगे और शाम तक वापस आ जाएंगे, क्यों है ना? यही कहना चाहता है।
अच्छा,
सब लोग आ रहे हैं, अगर आप तीनों भी आ जाते तो। आपका गला कितना खाली लग रहा है। लक्ष्मी देवी के गले में कोई हार ना हो, बिल्कुल वैसा लग रहा है।
एकदम सही कहा।
फंस गई ये।
अगर तुम लोग जा रहे हो तो फिर हमारी क्या जरूरत?
बहुत तेज औरत है ये।
हाँ, लेकिन एक काम करना, सारे गहनों की फोटो खींच के मुझे व्हाट्सएप पे भेज देना। जो भी मुझे पसंद आएगी ना मैं उसे रिसेंड कर दूंगी, तो वो ले लेना, चलेगा ना?
यहाँ दाल नहीं गलेगी।
ठीक है मौसी।
हाँ
जाओ बेटा जाओ। क्यों रे, मौसी ने जो बोला वो खरीदेगा क्या?
नहीं यार, अच्छे वाले गहने खरीद लेंगे, बेकार वाले मौसी को व्हाट्सएप करेंगे।
उत्तरी
ऐसा क्या? जरा धीरे बोल, मौसी के कान बहुत तेज हैं।
हाँ सही कह रहा है, और उनके कान बहुत तेज हैं।
मुझे बेवकूफ समझा है क्या? अरे संतोष, एक मिनट, हम लोग भी मंदिर चलेंगे, नहीं तो तुझे तकलीफ होगी।
इतने अकलमंद हैं वो।
बड़े बड़े व्यापारियों के गुरु हैं वो।
कहाँ रहते हैं वो?
मंदिर में रहते हैं, सत्यनारायण स्वामी। अरे आप अपने प्रॉफिट का थोड़ा सा शेयर मंदिर में चढ़ा कर तो देखो, उस शेयर की वैल्यू कितनी बढ़ जाएगी। ऐसा ना हुआ तो कहना।
ये बात है। तो बताओ कब चलना है?
कल ही। मामी आप?
Hey Santosh, I'll come.
आपके लिए श्रीखंड लाया हूं।
श्रीखंड मुझे बहुत पसंद है, खाए हुए बहुत साल हो गए।
मामा जी आपसे एक बात पूछूं?
क्या है?
रजिस्ट्रेशन होने में तकलीफ हो रही है ना, इसलिए नानी माँ ने सत्यनारायण मंदिर में मन्नत मांगी है। मैंने उनसे कह दिया बेंगलुरु वाले मामा बहुत बिजी हैं, तो प्लान बाद में बना लेंगे।
ऐसा क्यों बोला तुमने? काम के लिए है तो जरूर आएंगे।
मंदिर तुम्हारा, मन्नत तुम्हारी, तो तुम्हारे पाप हमारे माथे पर क्यों मार रहा है? पहले उस फंक्शन का नाटक, अब ये मंदिर वंदिर। अरे यार तू तो मेरे पीछे ही पड़ गया भाई। तेरी नानी और तेरे को दूसरा कोई काम धंधा नहीं है क्या? पहले अपना काम पूरा करो, फिर घूम लेना सारे मंदिर। <laughs> तू यहाँ कोई गर्मियों की छुट्टियां मनाने नहीं आया है। तू और तेरा बाप एक जैसे हो।
शिकार करने निकले थे लेकिन बिल्ली की पूंछ देखकर ही घर भाग गए।
एक बात पूछूं मामा जी, आप हमेशा मैं अपने बाप जैसा हूं, मैं अपने बाप जैसा हूं कहते रहते हैं ना, आपको भी नाना जी जैसा हो जाना चाहिए, कभी ऐसा नहीं लगता क्या?
अच्छा तुम्हें याद है, इसी साइकिल पर बैठकर हम लोग पिक्चर देखने जाया करते थे।
करेक्ट।
नमस्ते भाभी।
नमस्ते, ये लीजिए।
सुनो, बचपन में हम लोग जो भी पिक्चर देखते थे ना, वो 100 दिनों तक चलती थी। <laughs> अरे सही कह रहा हूँ। <laughs> अच्छा, बचपन में इंग्लिश पिक्चर तू बहुत देखता था ना, इसीलिए अंग्रेजी मेम से जाकर शादी कर ली तूने।
हाँ हाँ यार, लव मैरिज है, हम यूएस में सेटल्ड हैं।
बच्चों के बारे में क्या सोचा?
अभी तक प्लान नहीं किया।
ये क्या बात हुई?
पहले हम अच्छे से सेटल तो हो जाएं, बच्चों का फ्यूचर ब्राइट रहे, इसलिए थोड़ा टाइम ले रहे हैं। It's quite common there.
<laughs> क्या कॉमन है पता नहीं। एक वक्त था जब दो जन मिलकर किसी बच्चे को जन्म देते थे और उसे ही हम जीवन कहते थे, और अब दो जन मिलकर पहले अपना जीवन बनाते हैं, फिर बच्चे को जन्म देते हैं। कलयुग है यार।
अच्छा ये बता, तू तो हैप्पी है ना? तूने कितनी जायदाद कमाई?
अब छुपाने लायक तो नहीं है, पर खुशी से रह सकूं इतना बना लिया है। खुद का घर है, छोटी सी गाड़ी है, और साथ में हम दो और हमारे दो बच्चा लोग।
हाँ पापा।
हाँ पापा।
आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ जाओ। हाँ देख लो, यही है मेरी जायदाद, यही मेरी दुनिया है। जब ये मेरे सामने होते हैं ना तो टाइम का पता नहीं चलता।
बेटा नाम क्या है तुम्हारा?
रवि.
अरे मेरा नाम?
हाँ यार, तेरा ही नाम रखा है। तू ही मेरा सबसे अच्छा दोस्त था और इससे अच्छा नाम भी नहीं मिला मुझे, इसलिए रख दिया।
पता है मैंने होमवर्क कर लिया।
अच्छा, और क्या क्या पढ़ाई की आज?
वो पोएम सिखाई थी ना मैम ने, वो भी याद कर ली।
हाँ चलता हूँ यार।
अरे इतनी जल्दी? खाना तो खा के जाओ।
नहीं अभी नहीं, फिर कभी आ जाऊंगा। बाय।
Bye uncle.
Bye बेटा।
Bye uncle.
Thanks यार।
Thanks किस लिए? अरे रवि,
मुझे लगा कि असली खुशी पैसे कमाने में है, पर अब समझ में आया कि एक भरा पूरा परिवार जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी है। <laughs> कितना बड़ा बेवकूफ हूं मैं।
जल्दी आओ जल्दी आओ, गाड़ी चलने वाली है सब, जल्दी आओ, जल्दी करो। यूएस वाले मामा एकदम फिट हैं। अरे इंग्लिश वाली मामी थोड़ा जल्दी चलिए।
Thanks Ravi.
क्या यार, तू तो ऐसे मुंह बना रहा है जैसे पहली बार तू स्कूल जा रहा हो।
बड़े मामा आते तो परिवार पूरा हो जाता, नानी की ख्वाहिश पूरी हो जाती।
अरे बाप, साहब जी आपको आने में 2 दिन लगेंगे ना?
ए, 2 दिन क्यों लगेंगे? सत्यनारायण के मंदिर जा रहे हैं, शाम तक आ जाएंगे। वैसे 2 दिन में तू क्या तीर मार लेता?
हमारे सामने काम नहीं करता, पीछे क्या हक करेगा? देख लेना, आराम से सोएगा, मुफ्त की रोटियां तोड़ेगा और दारू पिएगा। हाँ,
शक्ल से तो गधा दिखता है, लेकिन दिल की बात समझ गया, कुछ करना पड़ेगा।
क्या बोला? क्या लगता है ऊपर करके सोचेगा और मैं कुछ समझूंगा नहीं? बड़े मामा हमारे साथ नहीं आ रहे, जाओ उनकी खातिरदारी कर, चल जा। बड़ा आया।
भगवान बचाओ मुझे।
फोन वाले मामा जी, मामा जी फोन रख लिया ना?
हाँ रख लिया।
दीजिए मुझे दीजिए।
कोई बात नहीं बेटा।
तो बड़ा भारी है, अंदर बहुत माल है क्या?
बड़े मामा जी नहीं आएंगे, चलो।
देख, आखिरी मोमेंट में कोई जादू होने वाला नहीं है, तू उदास मत हो, वो लोग नहीं आएंगे यार। चल तू अंदर चल।
वैसे अंकल कुछ एंटरटेनमेंट होगा क्या?
हाँ क्यों नहीं होगा, हम सब बस के ऊपर चढ़ेंगे, नाचेंगे, गाएंगे, फुल एंटरटेनमेंट होगा।
मोटू अंकल आप फर्स्ट।
मैं तो लास्ट भी नहीं हूँ। और सुनो, मैं कोई मोटू वोटू अंकल नहीं हूँ, ओनली अंकल।
अरे तो कोई एंटरटेनमेंट है या नहीं?
तुझे हर बात बार बार क्यों बोलनी पड़ती है? चुपचाप बैठ जा।
इसकी तो
कौन है जो अंधों की तरह बस के सामने आके खड़ा हो गया? हटाओ ऑटो।
अब उससे झगड़ा करोगे क्या? चलो निकलो यहाँ से।
अरे संतोष जरा आके देख यार, आजा आजा, देख देख।
हम लोग भी मंदिर के लिए ही निकले थे, गाड़ी रास्ते में अचानक खराब हो गई और जरा अंदर जाओ ने।
बिल्कुल झूठ बोल रहा है।
ए, ये तो जादू ही हो गया। इधर आ। ए, दे ताली।
यस।
हे सत्यनारायण स्वामी, आपकी दया से आज पूरा परिवार साथ में आया है। मैंने मन्नत मांगी थी, आपने पूरी कर दी। आज विश्वास हो गया कि तुम इस दुनिया में हो स्वामी।
अथ कथा प्रथमोध्याय प्रारंभ। अब सभी लोग सत्यनारायण भगवान की पूजा में अपना दिल लगाइए और उनकी कथा को ध्यान से सुनिए। जो लोग सत्यनारायण भगवान की कथा ध्यान से सुनते हैं, भगवान उनकी इच्छा जरूर पूरी करते हैं। जो कोई भी भगवान का व्रत दिल से करता है, भगवान उसकी इच्छा अवश्य पूरी करते हैं। और जो भी विधि पूर्वक इस व्रत का पालन करता है, उसकी इच्छा तो अवश्य।
इस तरह से नारद जी ने विष्णु जी से मनुष्यों के सुख का उपाय पूछा तो विष्णु जी ने कहा कि जो भी मनुष्य मृत्युलोक में वे सब जन्मांतर में ब्रजमंडल में निवास करने वाले गोप हुए।
ऑफिस से फोन है, अभी आता हूं। संतोष, लोग फोन के साथ रहते हैं मगर ये तो फोन के अंदर रहता है। लगता है यहाँ भी शुरू हो जाएगा।
गोलोक प्राप्त किया। अतः पंचमोध्याय समाप्त।
तुम दोनों की शादी नहीं देख पाई थी, लेकिन आज ऐसा लग रहा है कि तुम्हारी शादी देख ली। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है, सदा खुश रहो।
भगवान भी ना मांगने पर ही देता है, पर तूने तो नानी को बिना मांगे ही सब कुछ दे दिया यार।
तुम लोगों की शादी यहीं होती तो कितना अच्छा होता।
खुश रहो। चलो पैर छुओ, अगर बेटी होगी तो मेरा ही नाम रखना।
भाभी भैया कहाँ है?
वो फोन आ गया था ना, बाहर बात करने गए हैं, आते ही होंगे।
अरे मंदिर वंदिर मैं नहीं जाता यार, दरअसल मेरी बेटी पीछे पड़ गई थी ना, इसलिए मुझे यहाँ आना पड़ा, बाकी कुछ नहीं। <laughs>
तो मामा जी के मंदिर आने की वजह सीता है।
वेंकट जी से फोन पर बात हो रही थी ना, 5 फ्लैट बुक करने को बोला है।
उतरो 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 उतरो, चलो नानी का घर आ गया सब लोग। तो पेट भर के खाया मैंने।
क्या हुआ सर जी, प्रसाद लाए क्या?
प्रसाद के इंतजार में तू अभी तक भूखा बैठा हुआ है।
भूख लगी है ना,
तो जाके अपनी भूख मिटा लेना। मेरे पास पत्ता है, खाना तो खा ले।
इसे लेके क्या करूंगा? अचार डालूंगा।
थक गया यार। अच्छा हुआ बड़े मामा जी भी मंदिर आ गए थे।
आराम से। अच्छा।
नहीं यार, नहीं यार, कैसी बात कर रहा है?
अरे चलो चलो, अभी के अभी पंचायत जाना है।
पंचायत जाना है?
क्या इसी वक्त पंचायत जाना जरूरी है?
मैंने पंचायत से बात कर ली है, सब लोग वहां पर आ रहे हैं और साथ में सूर्य राव भी होगा।
ठीक है भैया, आज ही मैटर ना सेटल हो जाना चाहिए। चलो।
अरे तू कहाँ जा रही है, हैं? उस दिन तो तूने सीक्रेट मीटिंग को असेंबली मीटिंग बना दिया था।
बात वो है कि
अरे रुक जा बहन, अगर औरत के हाथ में राज दे देना तो वो सब किचन में ही खत्म कर देगी। तुम इधर रुको, हम जाकर आते हैं।
ठीक है, लेकिन कुछ भी हो जाए ना, आज इस मैटर का हल निकाल के ही आना है ना। कितने दिन हो गए?
देखता हूँ देखता हूँ, चलो सब।
और मेरा मुंह क्या देख रहे हैं, चलिए।
चलो चल यार।
अरे पप्पू, पता नहीं सूर्या काका क्या बात करेंगे, बहुत टेंशन हो रही है यार।
जो भी होगा हम देख लेंगे, तू चल यार।
क्या रे, उस दिन तो रजिस्ट्रेशन ऑफिस में बड़ा बोल रहा था पंचायत में देख लूंगा, अब क्या हो गया है?
20 एकड़ जमीन मांगी है।
20 एकड़ क्या वो मानेंगे? बहुत ज्यादा है यार।
अरे इसीलिए तो इतना बोल रहा हूँ।
ऐसा क्या?
देखिए सरपंच जी, इतने सालों से मैंने इनकी सारी जमीनों की देखभाल की है और कभी भी इनके दरवाजे पर जाकर कुछ नहीं मांगा। <laughs> मुझे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, बस 20 एकड़ जमीन मुझे दे दे, मैं खुश रहूंगा।
क्या कितना चाहिए तुझे?
बाबूराव जी आप गुस्सा मत कीजिए, शांत रहिए।
हाँ।
देखिए सूर्यराव जी, आपकी डिमांड बहुत ज्यादा है, कुछ और मांगो।
50 लाख रुपए।
अब बोलो भी, सोच क्या रहे हो?
ठीक है सरपंच जी, अगर जमीन देने में तकलीफ है इन्हें <laughs> तो 50 लाख रुपया कैश दे दे।
क्या 50 लाख? है? हमारी दी हुई थाली में खाकर उसी में छेद कर रहा है तू। 50 लाख चाहिए?
लगता है बात नहीं बनेगी।
ठीक है, 50 लाख दिए तुझे, कल ही रजिस्ट्रेशन करेंगे।
सूर्यराव तुम खुश हो ना? कल कोई लफड़ा वफड़ा मत करना।
तुमने जो चाहा वो तुम्हें दे रहे हैं। सूर्यराव, मामला अब सेटल हो चुका है।
सब कुछ खत्म हो गया, अब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और ये कल चले जाएंगे।
देखिए मुखिया जी, कल किसी भी हालत में रजिस्ट्रेशन का काम हो जाना चाहिए।
सही है भैया, 50 लाख देकर मैटर यहीं क्लोज कर देते हैं। I think this would be a good deal. बताओ कितने पैसे चाहिए, अभी देता हूँ।
उसे मत निकालो, उसे अपनी जेब में ही रहने दो। चंद पैसों से निपटने वाला मामला नहीं है ये।
यस, वेरी गुड डील मामा। रजिस्ट्रेशन ऑफिस में बोल रहा था पैसे नहीं लेगा, अभी 20 एकड़ जमीन मांग ली। कुछ देर रुक गए तो 50 लाख रुपए मांग लिए। अगर 2 दिन और रुक जाएंगे तो 10 पे आ जाएगा।
तो क्या होगा? तो और रुक जाते हैं।
पर इस सब में थोड़ा सा टाइम लग सकता है मामा। फिलहाल तो मुझे लगता है यही डील बेस्ट है।
नहीं यार, लेट तो हो ही चुका है, 2-4 दिन और रुक जाते हैं, बेकार में नुकसान क्यों करें?
ठीक है मामा।
अरे जमीन हमारी है, रेट वो कैसे डिसाइड करेगा?
मामा जी, अगर आप बड़े मामा से बात करते तो।
ठीक है,
चलो चलो।
वही मेरी हाँ।
भैया। इधर आइए।
एक मिनट में।
चलो बोलो।
50 लाख बहुत ज्यादा होता है भैया।
अरे 50 लाख देकर इससे छुटकारा तो मिल जाएगा।
भैया 50 लाख हमें मंजूर नहीं है। जरा सोचिए, 2-4 दिन के लिए हम लोग डील टाल देते हैं बस। जमीन हमारी है तो रेट वो कैसे डिसाइड करेगा?
बात तो सही है, पैसे थोड़े ज्यादा मांग रहा है। मेरे दिमाग में ये बात आई क्यों नहीं? अच्छा सुन, एक काम करते हैं।
क्या हुआ बाबूराव जी, कोई प्रॉब्लम है क्या?
नहीं नहीं नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, पर अमाउंट थोड़ा बड़ा है ना, इसलिए घर की लेडीज से थोड़ा बात करना चाहते हैं। नमस्ते, चलते हैं।
ठीक है बाबूराव जी,
चलो जल्दी।
अभी तो ये मान गए थे।
अरे दीदी, ये पंचायत की झंझट ना खत्म ही नहीं हो रही है। कब से हमारी दुकान बंद पड़ी है, अब क्या होगा पता नहीं। जानकी, यहाँ आना बेटी।
हाँ माँ। हाँ आ रही हूँ माँ। सुन, ये संतोष के कपड़े हैं, जरा कबर्ड में रख देना। हाँ हाँ माँ।
अरे ये तो मेरा नेकलेस है, पर इधर कैसे आया? मतलब उस दिन संतोष को मिल गया था। मेरा नेकलेस इधर छुपाने की क्या जरूरत थी? पूछ रही हूँ, जवाब दो।
छुपाया नहीं मौसी, बस आपसे दूर रखा था।
हाँ? आओ केम करूँ ते?
देखना चाहता था नेकलेस से अलमारी की कीमत बढ़ती है या नहीं।
हाँ?
जी मौसी, आप कहती है ना इंसान के गले में सोना हो तो उसकी कीमत बढ़ती है। इतने दिनों तक आपके गले में नेकलेस नहीं था, क्या आपकी वैल्यू घट गई? और आज इसे पहनकर कौन सी वैल्यू बढ़ जाएगी? मैं नहीं कह रहा सोने की वैल्यू नहीं होती। कोई पूछे सोना कीमती है या पीतल तो जवाब सोना है, पर इंसान और सोने में कौन ज्यादा कीमती है तो जवाब इंसान ही है। नेकलेस मिला तब आपको बता सकता था, पर तब आप ये सुनने के मूड में नहीं थी। आपको नानी ने सोने के कंगन दिए, उन्हें टेस्ट कराने आप सुनार के पास गए। अगर ये बात नानी माँ को पता चल जाती तो उनकी नजरों में आपकी क्या कीमत रह जाती। नानी माँ ने आपको ये कंगन इसलिए नहीं दिए कि आपकी वैल्यू बढ़ जाए, पर इसलिए ताकि आप खुश हो जाएं।
चिल्लर की दुकान चलाती हूँ ना बेटा, इसके लिए सोच भी वैसी ही हो गई है। सामान की कीमत तो होती है, पर आज समझ आया कि इंसान की कीमत ज्यादा होती है। सोना नहीं हो तो चलता है, लेकिन सोने जैसा दिल ना हो तो मुश्किल होती है। मुझे माफ कर दो संतोष।
मौसी क्या बात कर रही हैं आप?
हाँ। Thank you बेटा।
2 घंटे में डिलीवरी हो जाएगी। तब तक मैं सुंदरम जी की भैंस को दवा दे के आता हूँ।
ठीक है डॉक्टर साहब।
Hello hello Ramesh, hello.
hello हाँ सर।
डॉक्टर सच्चा तो मैं ही हूँ यार।
ए, चुप कर
यार। इतने से काम के लिए इस डॉक्टर को बुलवाने की क्या जरूरत थी? इसकी डिलीवरी तो मैं ही करवा देता।
तू कैसे करवाता?
मुझे सब आता है, मैं किसी डॉक्टर से कम नहीं हूँ। बस मेरी किस्मत खराब थी कि मैं फेल हो गया, नहीं तो आज मैं एक बड़ा डॉक्टर बन गया होता।
तू पक्का कर लेगा ना?
इसमें कौन सी बड़ी बात है? जैसे इंसान की बॉडी लैंग्वेज होती है वैसे जानवरों की बॉडी लैंग्वेज होती है।
अबे गधे, ठीक से हिंदी बोली नहीं जाती, आया बड़ा बॉडी लैंग्वेज।
चुप कर और मेरी बात सुन। इंसान को हाइपनाटाइज करते हैं। नहीं सॉरी, हाइपनाटिज्म।
क्या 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 कहा? हाँ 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 ओके हाँ।
अरे समझा करना, तेरे चक्कर में मैं भी भूल गया। जानवरों के दिमाग को मैं समझ सकता हूं कि वो क्या सोच रहा है, ये मुझे वरदान मिला है।
हाँ
So I can mind of the animal.
क्या कहा?
अब तू देख मैं क्या करता हूं, देख मेरा कमाल, बस देखते जा। ध्यान से देखना, दोबारा नहीं करूंगा।
इस तरफ देखो, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ देखो बेटा। मेरी आंखों में आंखें डालकर देखो। मना किया ना, उस तरफ नहीं इस तरफ। बहुत बढ़िया, रिलैक्स। मुझे पता है लाइफ में बहुत टेंशन है, सब ठीक हो जाएगा। चलो आंख मारो। <laughs> बहुत बढ़िया, अब सही कर रही हो तुम। Just starting the operation, please cooperation. Understanding?
तेरी शक्ल देखकर डर गई होगी।
मुझे तू डरा हुआ लग रहा है। चार कदम दूर खड़ा रहे, देखते जा क्या करता हूं मैं। Come on come on come on come on come on come on come on
ये तेरी थेरेपी है।
come on.
छी छी यार।
अच्छा क्या छी, जानता है ना कि कीचड़ के अंदर ही कमल खिलता है। तू बस देखते जा। Look at there, come on.
अरे डिलीवरी के लिए डॉक्टर ने इंजेक्शन दिया है ना, तू क्या कर रहा है?
किसकी तुम? ए, मेरी बात सुन, देख मेरी इज्जत को मिट्टी में मत मिला। क्या कर रही है तू? वो सब कुछ देख रहा है ना। मैं बोलता हूँ तुझे कुछ नहीं होगा, मैं हूं ना, don't worry. अच्छे से कर दे। God bless you, God bless you बेटा। ए, अभी देखना कैसे बच्चा बाहर आ जाएगा। ए, कम ऑन। ए, अब की बार गोबर नहीं चाहिए, समझी ना? चल कम ऑन, कम।
पागल।
ये मामा हंसता भी है। अच्छे, लगता है इसका गोबर करने का ही मन है। बेचारी मामा की हंसी सुनकर डर गई। फिलहाल बच्चे नहीं देगी।
देखा क्या किया उसके मुंह।
क्या हुआ मामा जी?
बेटा हंसे हुए बहुत साल हो गए ना, इसलिए दर्द होने लगा।
मुझे अच्छी तरह याद है मामा जी, जब मैं छोटा था आप सबके साथ हंसते खेलते थे। तो मामा जी अचानक हंसना क्यों बंद कर दिया? फैमिली में कोई परेशानी तो नहीं है ना?
हाँ यार, कभी मैं हंसता और लोगों को हंसाता था, लेकिन जब से ऑफिस ज्वाइन किया है ऐसा लगता है हंसना ही भूल गया हूं। जब तक चिल्लाओ नहीं काम ही नहीं होता। <laughs> तभी से हंसना ही भूल गया। धीरे धीरे टेंशन बढ़ती गई और वो गुस्सा फैमिली पर उतरने लगा। आज सालों के बाद मेरे चेहरे पर ऐसी हंसी आई है, इसके लिए thanks बेटा। मुझे लगता है ऑफिस में जितनी टेंशन होती है ना, घर में घुसने के पहले ही उसे बाहर छोड़ देना चाहिए।
तभी हम अपनी जिंदगी को और बेहतर बना सकते हैं।
कोई एक सेकंड के लिए स्माइल करता है तो अच्छी फोटो आती है, अगर वो जिंदगी भर स्माइल करे तो उसकी जिंदगी कितनी खुशी से बीतेगी।
बेटा, पता नहीं पापा ने क्या सोचकर तेरा नाम संतोष रखा था। तेरे चेहरे पर, तेरी आंखों में हर जगह संतोष ही नजर आता है।
संतोष तो सब में होता है मामा जी, आज आपके चेहरे पर है तो इस घर में है। एक बार यही खुशी मामी और बच्चों को दीजिए, फिर देखिए जिंदगी कैसे बदल जाएगी।
बेटा संतोष,
हाँ
इस टी शर्ट पर जो खुशी है उसे मैं अपने चेहरे पर लेकर आ गया। अब मैं इसे कभी वापस नहीं जाने दूंगा, प्रॉमिस।
मामा जी,
बेटा। कीर्ति, तुम्हारे लिए बेटा, लो ना, ले लो बेटा। तुम्हारे कानों में पहनाने के लिए बहुत दिनों पहले खरीदी थी, पर कान नहीं छेदवा पाया। पर वो काम तेरी दादी ने कर दिया। फंक्शन वाले दिन भी मैं अपने ही काम में खोया रहा। मुझे माफ कर देना बेटी। इसे ले ले बेटी।
Thank you daddy.
Thank you बेटी। क्यों, अब तो खुश है ना
How's this?
Ravi?
या अरे भैया, आप यहाँ कैसे? कोई काम है क्या?
हाँ यार, तुझसे माफी मांगनी थी मुझे और तुम्हें आशीर्वाद भी देना था। दूर था इसलिए शादी में नहीं आ सका था और पास रहकर भी तुझे आशीर्वाद नहीं दे सका। सॉरी।
अरे भैया, माफी मांग के शर्मिंदा मत कीजिए।
अगर तुम लोगों को एतराज़ ना हो तो मैं तुम दोनों को आशीर्वाद देना चाहता हूँ।
या
God bless you.
आपस में इतना प्यार है फिर भी एक दूसरे से दूर रह लेते हैं। मामा जी, याद है बचपन में आप छोटे मामा के लिए टी शर्ट खरीदते थे, पर कोई पूछे तो कहते थे आपको ढीली पड़ गई इसीलिए दे रहे हैं।
हाँ बेटा, कपड़े खरीदने के लिए जब पिताजी पैसे देते थे तो ये उन पैसों से पिक्चर देख लेता था और पिताजी इस बात से गुस्सा हो जाते थे, इसलिए इसे कपड़े देता था।
छोटे मामा, फिर आप इन्हीं के दिए टी शर्ट पहनकर पिक्चर देखने चले जाया करते थे।
हाँ यार, सच में इसकी आदत सी पड़ गई थी मुझे। शायद इसीलिए आज जब मैं अपने लिए शर्ट खरीदता हूँ तो उसे पहनकर सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता मुझे।
मैं तुझे आज ही नई टी शर्ट देता हूं।
पता नहीं इसे इतना सब कुछ कैसे याद है।
इस घर से जुड़ी हर याद मेरे लिए मायने रखती है मामा जी। शायद आप एक बात भूल रहे हैं, मैं भी इसी घर में पैदा हुआ हूं।
तू आजा, तू बच के नहीं जा पाएगा मेरी नजरों से, कहाँ तक भागेगा मुझसे, मैं तुझे पकड़ लूंगा।
इसकी पिक्चर देखकर तो हम लोग जिंदगी भर हंस सकते हैं।
हाँ सच कही।
इस टेंशन भरी दुनिया में हंसना बहुत मुश्किल है। छोटे थे तो कितने खुश थे। सच कह रहा हूँ, अगर वो दिन वापस आ जाए ना तो वाह, जिंदगी का मजा आ जाएगा।
टाइम मशीन होता तो बैठकर पीछे चली जाती, एक बटन दबाती तो पिछली खुशियां वापस आ जाती, कितना मजा आता ना।
कोई काम नहीं था, सिर्फ खाना पीना, पिक्चर देखना और गप्पे मारना, इसी में पूरा दिन निकल जाता था। वो दिन ही अलग थे, काश वो दिन फिर से जी पाते।
जी सकते हैं, बस नियत होनी चाहिए।
जानी, हमारे पास नियत है, तुम हमें रास्ता दिखाओ, चलो।
हम कभी भी खुश रह सकते हैं, कहीं भी खुश रह सकते हैं, हर उम्र में खुश रह सकते हैं।
कहीं समझायो नहीं बेटा।
Lock your age.
Lock
your
age? कोई नया सॉफ्टवेयर है क्या?
नया ऐप लॉन्च हुआ है क्या?
ना कोई सॉफ्टवेयर है ना कोई ऐप है। आपके संतोष के लिए संतोष ने ये गेम बनाया है, मेड इन इंडिया। इस गेम के लिए कोई मशीन नहीं चाहिए, बस इंसान का दिल चाहिए। लॉक your age का मतलब है लाइफ में जो बहुत खुशी के पल आए थे उस सिचुएशन को कॉपी करके आज की तारीख में उसे पेस्ट करना है। That is lock your age. उस पल के खेल से लेकर खाने तक उस वक्त जो करते थे वही आज करना है।
कॉन्सेप्ट तो बहुत अच्छा लग रहा है।
नाइस आइडिया, अप्लाई करना चाहिए, हम सबको खुश रहना चाहिए।
पर ऐसा हकीकत में हो सकता है क्या संतोष बेटा?
हाँ मौसी, मैं प्रूव कर सकता हूँ।
Okay
okay okay, let's start the game.
किससे स्टार्ट करेंगे?
किससे क्यों? इस घर की सबसे छोटी बेटी, the golden lady of this house, gold वाली मौसी।
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ओके
बुआ जी शुरू कीजिए ना, बुआ जी शुरू कीजिए ना, प्लीज प्लीज कम ऑन।
मेरी लॉक your age. जिस दिन मैं दुल्हन बनी थी ना, मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। पूरे शरीर पर गहने थे, कानों में बाली, हाथों में कंगन, माथे पर टीका।
क्या बात है बुआ, आपको तब से गोल्ड पसंद था क्या?
अरे जब से ये पैदा हुई तब से ही ये शौक इसे था। नामकरण के दिन किताब पकड़ने की जगह गहने उठा लिए थे। जब मैं दुल्हन बनी हुई थी ना, अगर तब मैं घर के अंदर आईने के सामने अपने आप को निहारती थी ना, मुझे भूख लगती ना नींद आती। वो खुशी का माहौल ना कुछ अलग ही था। बहुत खुश होती थी मैं, बहुत अच्छा लगता था मुझे।
गोल्डन मौसी, ये आपकी लॉक your age.
माँ, छोटी को ये गहने भी दे दो। देखो माँ, कैसी एकदम सोने की गुड़िया जैसी लग रही है ये।
हाँ बेटा, सोने की लालच में सोने जैसे लोगों को ही अनदेखा कर दिया। इतने दिन सबसे दूर रही, मुझे माफ कर दो माँ। कोई बात नहीं बेटा, चुप हो जा। दीदी।
अरे बच्चे की तरह क्या रो रही है? चुप हो जाओ, चुप हो जाओ कहा ना।
तो गोल्डन मौसी, अब जब भी खुश होना है लॉक your as खेलना। अब आप किंग ऑफ the house, बड़े मामा जी।
अरे बाप रे, इसने तो शेर को ही ललकार दिया।
अच्छा बेटा, अरे जिंदगी मेरी, खुशी मेरी, कमाई मेरी, और तू मुझे ही लॉक करने चला है। Lock your age, lock your age कर रहा है गधेड़ा कहीं का। छी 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 छी
ये कभी नहीं बदलेंगे।
छी छी छी।
बड़ी बुआ, अब आपकी बारी, आपकी लॉक your age. मेरी जिंदगी के सबसे यादगार पल जो मैंने बिताए हैं वो मेरे भाइयों के साथ हैं, और सबसे ज्यादा रक्षाबंधन के दिन। बड़े भैया तो कुछ ना कुछ गिफ्ट देते थे और दूसरा भाई जोक्स की बुक देता था, और इसे तो समझ ही नहीं आता था क्या दूं, तो कागज के फूलों का एक बुके बना कर देता था। लेकिन सबसे ज्यादा खुशी तब मिली जब पहली बार सबसे बड़े भैया ने बहन कहकर बुलाया। वो जो खुशी थी ना, मुझे तब भी महसूस नहीं हुई जब मेरे बेटे ने मुझे माँ कहा।
माँ जी ने तो सबकी आंखों में आंसू ला दिए। क्या बढ़िया कॉन्सेप्ट था यार।
तो अब the one and only US मामा।
मेरे सबसे अच्छे पल थे my intermediate days. गांव में सुबह होते ही जैसे ही मेरी साइकिल निकलती, सीधे सत्यम थिएटर के पास जाकर ही रुकती थी। तब मुझे मैथ्स, फॉर्मूला, स्टेप्स कुछ भी याद नहीं रहता था, लेकिन मिथुन के डांस स्टेप्स परफेक्टली याद रहता था।
है।
एक इंसिडेंट जो मैं कभी नहीं भूल सकता। हम सब लोग मूवी देखकर वापस लौट रहे थे, तभी सामने से प्रिंसिपल साहब आ गए।
चल चल भाई। हाँ चलो।
Good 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 morning sir.
क्यों रे, पिक्चर कैसी थी?
सर नहीं सर।
आजकल तू बहुत पिक्चरें देखने लगा है, क्लास में किसी और को बोल के अटेंडेंस करवा देता है। घर जा, आज तेरे पिताजी एक्शन पिक्चर दिखाएंगे। चल जा यहाँ से।
सर।
Useless fellow.
उस दिन मुझे लगा कि आज तो मेरा काम तमाम हो चुका है, घर पहुंचते ही पिताजी पिटाई करेंगे, पर घर जाने के अलावा कोई चारा भी नहीं था। फिर मैं डरते डरते घर आया।
चोर पकड़ा गया।
फिर दादाजी ने क्या बोला?
क्या बोला होगा, एक घुमा कर दिया होगा, है ना मामा?
ए रवि।
जी पिताजी।
इधर आ। अरे ऐसे डर क्यों रहा है? जब देखो पढ़ता ही रहता है। कभी कभी Film देखने भी जाया कर। इन पैसों से कोई Film देख लेना। पागल कहीं का।
मुझे आज तक समझ में नहीं आया कि पिताजी ने मेरे साथ ऐसा बर्ताव क्यों किया।
नानी माँ, आपने कोई जादू किया होगा। क्या हुआ था उस दिन?
बताओ अभी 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 क्या अभी?
सुन रही हो?
हाँ?
तुम्हारा छोटा बेटा कॉलेज बंक करके Film देखने गया है।
पढ़ाई में कितना अच्छा है वो। रात भर पढ़ाई करके थक गया था तो मैंने ही कहा कि जाकर Film देख के आ। आपको तो पता ही है, ज्योतिषी जी ने उसकी जन्म कुंडली देखकर क्या कहा कि आपके परिवार में अमेरिका जाने का योग उसी का है। उसे कुछ मत बोलिए आप।
लॉक your as का कॉन्सेप्ट अब भी फॉलो करता हूँ। यूएस में आज भी कोई पिक्चर रिलीज होती है तो मैं वो जरूर देखता हूँ।
अब बेंगलुरु के बादशाह बेंगलुरु मामा।
मामा जी आप डायरेक्ट बोलोगे या सबको फोन घुमा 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 के बोलोगे?
ए पप्पू।
हाँ लो मैं चुप हो गया मामा जी, कंटिन्यू।
चुपचाप बैठ वरना इसी फोन से मारूंगा। मेरा लॉक your age time. जब मैं 8th class में था तो मेरी माँ ही मेरी जान थी, बस माँ के आगे पीछे घूमता रहता था।
12 एकम 12, 12 दूनी 24। हाँ।
कल मेरी बहू की गोद भराई है, सीता लक्ष्मी जी आपको जरूर आना है, ठीक है?
जरूर आऊंगी जी। जी नमस्ते।
हाँ नमस्ते नमस्ते।
नमस्ते
माँ ये गोद भराई क्या होती है माँ?
क्या है? उनकी बहू को ना बच्चा होने वाला है, इसलिए गोद भराई की रस्म करनी है।
हाँ हाँ हाँ, हाँ, अगर ऐसी बात है तो हमारे घर में भी गोद भराई होनी चाहिए।
किस लिए?
2-3 दिन में हमारी गीता को भी तो बच्चा होने वाला है ना।
हाँ?
अरे गाय की भी कभी कोई गोद भराई होती है क्या?
बात तो बच्चों वाली थी, लेकिन मेरी माँ को छू गई।
अब तो खुश है ना तू?
हाँ, मैं बहुत खुश हूँ माँ।
किसी गाय की गोद भराई पूरी दुनिया में शायद पहली बार हुई होगी।
और अब प्रिंसेस ऑफ this village Maharani Sita Lakshmi ji.
नानी की लॉक your age तो जरूर बचपन की कहानी होगी।
नहीं, जरूर जवानी की होगी। नो, आफ्टर मैरिज शादी के बाद होगी। सही कह रही हूँ ना
दादी माँ?
ए, तुम सब अपने ऑप्शंस मत बताओ। नानी माँ आप बताइए।
मेरी जिंदगी का सबसे खुशी भरा दिन 20 साल बाद आज आया है, जब मैं तुम सबको अपनी आंखों के सामने एक साथ देख रही हूँ।
लॉक your age game की असली विनर हमारी नानी माँ है। इस सेलिब्रेशन के मौके पर एक सेल्फी हो जाए।
हाँ, क्या बात है।
Okay, smile.
घर से हंसने की आवाज आ रही है।
चलो सब लोग हंसो, स्माइल।
मैं करता हूँ।
सब लोग खुश हैं, ये लोग हमेशा ऐसे ही रहे।
वैसे बोल तो सही रहा है कि बचपन की यादों में ही असली खुशी है। चलो टेस्ट करके देखते हैं।
मैं घुमाती हूँ, मैं घुमाती हूँ।
सब रेडी है?
इधर इधर।
अरे
टच मी।
क्या कर रही है?
इधर इधर।
आज मैं बहुत खुश हूँ, सब कितने बदल गए ना।
सब तेरी संगत का ही असर है।
बड़े मामा भी बदल जाएंगे, मैं कह रहा हूँ तुझे।
हाँ पक्का बदल जाएंगे।
थप्पड़ तुझे रजिस्ट्रेशन रुकवाने के लिए नहीं मारा, बल्कि 20 साल पहले रजिस्ट्रेशन हो चुकी है ये बात छुपाने के लिए मारा है, समझा?
20 साल पहले ही रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। लगता है सब असलियत जान गए हैं।
सब लोग तेरी मीठी मीठी बातों में ऐसे आ गए जैसे मैग्नेट लोहे से चिपकता है, क्योंकि उन बेचारों को तो तेरी असलियत का अंदाजा ही नहीं था।
मौसी प्लीज, मौसी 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 एक दिन, प्लीज मौसी।
मौसी बोलता है बेशरम कहीं का।
मामा जी, मामा जी आप तो कुछ कहिए ना।
ए, तू हंसाता नहीं तो चलता, लेकिन तूने तो रुला दिया।
छोटे मामा, मामा एक दिन, बस एक दिन प्लीज।
यकीन नहीं होता तूने ऐसा किया। Shame on you.
मामा जी प्लीज प्लीज कल तक रुक जाइए मामा जी, फिर मैं इस घर पर अपनी परछाई भी नहीं पड़ने दूंगा। आपकी कसम खाता हूं, प्लीज मामा जी प्लीज।
एक दिन मतलब हमें रुकवा कर हमारा मर्डर करके सारी जायदाद हड़पना चाहता है ना तू? लोगों को बेवकूफ बनाना तूने अपने बाप से बहुत अच्छी तरह सीख लिया है। बोला था ना तू और तेरा बाप एक जैसे है।
इतना दुखी क्यों हो रहा है तू?
माफ कर दो नानी माँ।
क्यों माफ कर दूं तुझे? सब लोग यहाँ 2-4 दिन के लिए मेरे साथ रुक जाए, इसलिए तो अपनी बेइज्जती करवाता रहा। क्यों माफ करूं तुझे? मेरी बेटी जिसे इंसान से ज्यादा सोने से प्यार है, उसका नेकलेस ढूंढने के लिए तूने गोबर तक में हाथ डाला, तब भी उसे समझ नहीं आई। क्या इसलिए माफ करूं तुझे?
जो बेटा अपने परिवार को टाइम नहीं देता था, तूने उसे एहसास कराया कि परिवार क्या है। क्या इसलिए माफ कर दूं तुझे? और क्या क्या बोलूं बेटा तुझे। मैंने तो सिर्फ मन्नत मानी थी और तूने उस मन्नत को पूरी करने के लिए पूरे परिवार को इकट्ठा किया और मंदिर ले गया। इंसान को खुश रहने के लिए दौलत की नहीं, गुजरी हुई यादों की जरूरत होती है। ऐसा ही तूने अंग्रेजी में उस दिन कहा था ना। तू सबको भले ही 20 साल पीछे ले गया हो, लेकिन अपनी इस नानी को तू 100 साल आगे ले गया बेटा, 100 साल आगे ले गया। बचपन में लुका छुपी खेलते वक्त तू मेरे आंचल में छिपकर कितना खुश होता था। उसके बदले में आज तूने मुझे सारी खुशियां दे दी बेटा। मेरे लिए इतना सब करने की क्या जरूरत थी बेटा।
बचपन में जब भी स्कूल से गर्मियों की या दिवाली की छुट्टियां मिलती थी तो मैं यहीं आता था, क्योंकि यहाँ सबसे ज्यादा खुशी मिलती थी। फिर जिंदगी में एक ऐसा वक्त आया जब मैं आपके पास नहीं आ पाया। जितना प्यार मैं आपसे करता था उतनी ही पापा की इज्जत भी। आपसे दूर रहकर 20 साल कैसे बिताए मैं ही जानता हूं। इसीलिए एक दिन इस गांव में खुशियां ढूंढते हुए मैं वापस आ गया। आपकी खुशी में ही मेरी खुशी है नानी माँ, और आपकी खुशी तो आपका ये परिवार ही है। इसलिए सबको एक साथ लाने के लिए मैंने ये सब किया। पर एक बात समझ में नहीं आई, रजिस्ट्रेशन हो चुकी है ये कैसे पता चला?
कुछ देर पहले सूर्या राव यहाँ आया था।
नमस्ते माँ जी, मेरी बात तो सुन लीजिए। 20 साल पहले ही रजिस्ट्रेशन हो चुकी है माँ जी। गुजरने से पहले ही मालिक साहब ने मुझे ये सारे कागजात दे दिए थे माँ जी। रजिस्ट्रेशन के दौरान उन्होंने मुझसे कहा, अगर ये कागज आपके बच्चों के हाथ लग गए तो वो आपको छोड़कर चले जाएंगे, और कहा कि जब आप लोग सब मिलजुल कर रहने लगे तब आपको ये कागज दे दूं। कल मैं यहाँ पर आया था और आप लोगों को इतना खुश देखा, इसलिए आज ये कागज आपको देने चला आया।
20 साल पहले ही हाँ, उन्होंने इतनी बड़ी बात सोच ली थी।
और ये सब आपके नाती ने ही तो मुझसे करवाया है। ये लो बेटा,
ये क्या है काका?
जायदाद के कागजात। आपके नाना जी ने 20 साल पहले ही सारी जायदाद सब बच्चों में बराबर बांट दी थी।
काका, घर में पता चला रजिस्ट्रेशन हो चुकी है तो वो सब फौरन निकल जाएंगे।
हाँ,
फिलहाल ये अपने पास रखिए।
इतने दिनों तक आपको तकलीफ देता रहा, मुझे माफ कर दीजिएगा माँ जी।
कोई बात नहीं सूर्या, ठीक है।
अब मैं चलता हूँ। हाँ।
बस एक दिन और सब रुक जाते तो कितना अच्छा होता।
कोई बात नहीं, जिंदगी भर की खुशी मुझे इन 20 दिनों में मिल गई है बेटा। आज मैं सच में बहुत खुश हूँ।
मुझे माफ कर दो नानी माँ, पर एक दिन और रुक जाते तो अच्छा होता।
लेकिन क्यों बेटा?
कल नाना जी की बरसी है नानी माँ।
तूने मेरी सारी इच्छाएं पूरी कर दी हैं, एक और इच्छा पूरी करेगा मेरी? बोल। मेरी चिता को आग तू ही देना।
ऐसा मत कहिए।
ए, 20 साल पहले रजिस्ट्रेशन हो गया तो तूने मुझे ये बात नहीं बताई तो कोई बात नहीं, पर मैं बिल्कुल सच बोलता हूं संतोष, तू 100% खरा आदमी है, 100% गोल्ड। I love you यार। हर नानी को तेरे जैसा ही नाती मिलना चाहिए मेरे भाई, तू 100% गोल्ड है।
बेटी सीता, तेरे पापा A1 contractor बन गए हैं, अब हमें कोई नहीं रोक सकता। <laughs> अरे ये क्या, हमारे खेत में खुदाई कौन कर रहा है? ए, कौन हो तुम लोग? हाँ, कौन हो?
तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड।
हाँ?
कहा था ना जिसको बोलना है जाके बोल दो। देखो मैंने किसको बोला।
एमपी साहब आप, ये चौधरी एक नंबर का फ्रॉड है।
अरे पहले इसकी धुलाई करो, उसके बाद ग्राउंड की खुदाई करना।
भाई
साला भाई आओ बेसी न जोइए। अरे शोर बहुत हो रहा है, थोड़ा साइलेंटली करो ना, चाकू से काम तमाम कर दो ना।
भाई साहब अब ये हीरो कौन है?
खबर नहीं जीजा।
खड़े खड़े देख क्या रहे हो, पता भी दो इन्हें। हेलो बका बकुड़ा, तुम कौन हो मुझे नहीं पता, लेकिन इसने मुझे पूरे 10 करोड़ का चूना लगाया है, वो भी ब्लैक मनी। मारपीट बंद कर, नहीं तो इसको ऊपर पहुंचा दूंगा।
मुझे तेरे लफड़े में नहीं पड़ना है, लेकिन मामा जी पर कोई हाथ उठाएगा तो मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा।
ये पीके बाबूराव तेरा मामा लगता होगा, मेरा नहीं। और फिर मैं तो हार्ट पेशेंट हूं।
एक कार रोको।
साउंड पोल्यूशन किए बिना ही मैं इसको ऊपर भेज रहा था, लेकिन अब तुम्हारी वजह से मुझे ये गन चलानी पड़ेगी। For your kind information with silencer. मोटा भाई बीच में मत आओ, हमारी बातचीत चालू है।
जीजा जी माने लागे छे राव बाबू के बहुत सारे फैंस हैं, पहले इनको खत्म करो, बाद में सबको ठिकाने लगा देंगे। अरे बाप रे, ये क्या जीजा जी, मेरा ही बैंड बजा दिया।
इस ऑपरेशन के लिए मैंने बहुत धक्के खाए थे, लेकिन हर डॉक्टर ने हथियार डाल दिए। आप एक ही बार में मान गए, ये जानते हुए कि इसमें कितना बड़ा रिस्क है। मैं आपका ये कर्ज कैसे चुकाऊंगा डॉक्टर?
मैंने आप पर कोई एहसान नहीं किया, ये मेरा फर्ज है, बस अपनी ड्यूटी निभाई है। एमपी साहब अब आप आराम कीजिए।
ये ब्लैंक चेक रख लो, जो रकम सही लगे भर देना डॉक्टर साहब प्लीज।
मैंने आपसे कहा ना एमपी साहब, मैंने अपनी ड्यूटी निभाई है बस। ओके, नमस्ते।
डॉक्टर साहब आप इधर?
जी एमपी साहब, ये मेरे बड़े साले हैं।
सॉरी डॉक्टर साहब। राव भाई, डॉक्टर साहब की वजह से मैं आपको छोड़ रहा हूं। और वो पीछे खड़ा है वो बकूड़ा,
मेरा बेटा है वो।
सॉरी बेटा, ये आपके जैसा ही है, अपने लोगों को बचाने के लिए हमेशा तैयार। अने राव, आइंदा किसी के साथ ऐसा मत करना, ईमानदारी से जीना सीखो। डॉक्टर साहब thank you.
जी नमस्ते।
बकुड़ा thank you बेटा।
जीजा जी, पर वो पैसे।
हाँ, अरे जो ब्लैंक चेक मैंने डॉक्टर साहब को दिया था ना, ऐसा मान ले कि उन्होंने उस पे 10 करोड़ लिख दिया। पैसा क्या है साले साहब, अभी चलो यहां से।
मुझे माफ कर दीजिए,
अरे ये क्या कह रहे हैं आप, हमारे बीच में ये सब बातें?
मैं रोज इसे ताने देता रहा, ये सहता रहा, इस पर हाथ तक उठाया, फिर भी ये मुझे बचाने आ गया। अपनों के लिए इंसान जान भी दे सकता, ये मुझे आज पता चला। तुम दोनों बाप बेटे एक ही जैसे हो, वाकई एक जैसे हो।
भाई साहब घर चलते हैं।
मैं बहुत खुश हूँ आज।
बहन, मुझे माफ कर दे बहन।
भैया, आपने मुझे जिस पल बहन कहकर पुकारा, मैं उसी वक्त सब कुछ भूल गई। आपको माफी मांगने की जरूरत नहीं है भैया। हाँ? सत्यम, तेरे हाथ में क्या हुआ?
कुछ नहीं। अरे बेटी जल्दी जा और फर्स्ट एड बॉक्स लेके आ।
अभी जाओ डैडी। हाँ।
आज अगर तेरा बेटा और पति नहीं होते ना बहन, तो शायद मैं भी यहां खड़ा ना होता। आता हूं। अम्मा, अम्मा तुझे बुला रहा हूं, तुझे ही पुकारा अम्मा। अम्मा कैसी हो अम्मा, मुझे माफ कर दो।
मेरा बेटा।
माँ,
हाँ
बेसन के लड्डू बचे ना, है ना माँ?
है बेटा है।
माफी चाहता हूँ, मैंने 20 सालों तक आपको तकलीफ दी।
अरे ये कैसी बातें कर रहे हो, सब लोग अंदर आ जाओ।
माँ,
माँ,
आपका प्यार और ममता छोड़कर हम जा नहीं सके माँ। माँ, कुछ दिन और आपके पास रह सकते हैं क्या?
अरे सब लोग बाहर क्यों खड़े हो? चलो अंदर आ जाओ, आ जाओ। माँ आ जाओ, आ जाओ मेरे बच्चे।
चलो चलो अंदर आ जाओ।
ओह, अंदर आ जाओ बेटा।
ओम गणानां त्वां गणपतिगुं हवामहे कविं कवीनामुपमस्त्रवस्तवम्। पेकेటి సత్యనారాయణ నామధేయస్య పిండ ప్రదానం కరిష్యే। పేకేటి రంగారావు నామధేయస్య పిండ ప్రదానం కరిష్యే। ఓం శాంతి శాంతి శాంతిః।
20 सालों के बाद आज उनकी आत्मा को शांति मिली है।
जी पंडित जी,
इससे ज्यादा खुशी की बात और क्या हो सकती है।
सच में।
क्या रे बंदर, आज अपनी दुकान पर नहीं गया?
क्या बोला तूने? एक कान के नीचे दूंगा ना, चल।
नहीं बेटा, इसे मत मिटा। तू मेरे बच्चे को एक साथ यहाँ लेकर आया, उसी खुशी की तो ये निशानी है। <laughs>
नानी की जिंदगी में जो खुशियां 20 साल पहले थम गई थीं, वही खुशियां 20 दिन में इस नाती ने अपनी नानी के आंचल में लाके रख दी। अच्छा, वैसे आप लोग इस साल गर्मी की छुट्टियां मनाने अपनी नानी के घर जा रहे हैं कि नहीं? नहीं जा रहे थे तो ये देखने के बाद अब जरूर जाइए। जस्ट लॉक your age. याद रखिए, अपने घर के बाद अगर कोई दूसरा घर है जिसे आप अपना कह सकें तो वो है आपकी नानी माँ का घर।
अरे यार। हाँ रजिस्टर साहब, अब मैं नहीं आऊंगा।
क्या हुआ, अभी तक आए नहीं? लेकिन क्यों?
क्योंकि जिंदगी का मतलब मैं अभी समझाऊं।
क्या मतलब है आपका?
अगर इंसान को भूख लगे ना तो पानी पीकर भूख मिटा सकता है, लेकिन अगर प्यास लगे ना तो खाना खाकर प्यास नहीं मिटती।
ऐसे आप A1 contractor कैसे बनेंगे?
अरे तू सी ग्रेड ऑफिसर, मेरे को क्या A1 contractor बनाएगा? चल फोन रख, बात करता है।